गाड़ी जैसे ही जमुना बाई के दरवाजे पर आकर रुकी तो गाड़ी की आवाज़ सुनकर जमुना बाई बाहर आ गई। बाहर आकर देखा तो अंजू गाड़ी से उतरी और पीयूष के पीछे जो महेंद्र भी उतर गया। दोनों को देखकर जमुना बाई की जो खुशी के आंसू उसकी आंखों में आ गई, क्योंकि जब बेटी पहली बार मायके आती है तो माता पिता की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। जमुना बाई की तो मन में इच्छा भी रहती थी कि शादी के बाद बेटी एक बार मायके आए, पर उसको तो कभी यह कहने की हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं अंजू और दामाद को अपने घर ले जाना चाहती हूँ। आज उसके मन की इच्छा पूरी हो गई। वह मन ही मन सोचने लगी, चलो ऐसे ही सही, बेटी और दामाद को मालकिन ने भेज तो दिया, मैं बेटी को लेकर नहीं आ पाई तो क्या हो गया। अंजू और महेंद्र को आते देखकर आसपास के जितने लोग थे सब बाहर आ गए। सब लोग दोनों को बड़ी खुशी से देख रहे थे और आपस में कानाफूसी कर रहे थे, देखो हमारे मोहल्ले का दामाद आ गया है, हम लोग कितने खुशनसीब हैं, इतने अच्छे जो हमें दामाद मिले हैं, कितनी अच्छी लग रही है दोनों की जोड़ी। जमुना बाई तो सचमुच में बहुत किस्मत वाली है जो इतना अमीर, पढ़ा लिखा और सुंदर दामाद मिला है। किसी जन्म में जमुना बाई ने बहुत अच्छे कर्म किए होंगे। हम लोगों का भी नसीब खुल गया है। अब हम गर्व से लोगों से कहेंगे कि हमारी बिटिया की शादी बड़े घर में हुई है, हमारा दामाद बहुत अच्छा है। आसपास की जितनी भी अंजू की सहेलियां थीं वो सब अंजू को देखकर दौड़ के आ गईं। अंजू ने सबको गले लगा लिया और अपने घर में बुलाया। अंजू और महेंद्र दोनों ने माँ के चरण छुए। उसके पश्चात अंजू ने माँ को खुशखबरी सुनाते हुए कहा, माँ मैं बहुत अच्छे अंकों से बारहवीं में उत्तीर्ण हो गई हूँ, मुझे पिचासी प्रतिशत अंक मिले हैं, तुम्हारा आशीर्वाद काम आ गया माँ। फिर उसने महेंद्र की ओर देखते हुए कहा, माँ इनका साथ ना होता तो यह कभी भी संभव नहीं होता। भगवान मुझे हर जन्म में तुम जैसी माँ के रूप में, जो मुझे माँ और पति के रूप में मुझे महेंद्र जी को दें। मेरे उनसे यही प्रार्थना है भगवान कि मुझे हर जन्म में यही मिले। यह कहते ही अंजू की आंखों में खुशी के आंसू छलक आए। थोड़ी देर बाद महेंद्र ने अंजू से कहा, अंजू अब तुम सबके साथ खुशियां मनाओ, सबको मिठाई बांटो, मैं दुकान की ओर जाता हूँ। रात नौ साढ़े नौ बजे के करीब मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा, तब तक तुम यहीं पर सबके साथ रहो। कहकर महेंद्र गाड़ी की ओर चल पड़ा। अंजू की सहेलियां अंजू के साथ हंसी ठिठोली में लगी हुई थीं। एक दो सहेली अंजू के साथ पढ़ाई कर रही थीं। एक ने पूछा, बता अंजू कैसा लग रहा है शादी के बाद, नए घर में नए माहौल में? अब तो अंजू तू महलों की रानी बन गई है, कैसा लग रहा है महल में रहकर? अंजू ने मुस्कुराकर कहा, मैंने तो देखो कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसे घर में मेरी शादी होगी। सब ऊपर वाले का खेल है, नसीब किसको कहाँ ले जाता है किसी को नहीं मालूम। मैंने इतना बड़ा सपना तो नहीं देखा था, परंतु भगवान ने मेरी झोली में जैसे सारी खुशियां एक साथ डाल दी। पर डर लगता है कभी कभी कि ये खुशियां मैं समेट कर रख पाऊंगी कि नहीं। वैसे घर में जाकर जो किसको नहीं अच्छा लगेगा, ऐसे घर में तो सब जाना चाहेंगे। मुझे तो बहुत अच्छा लगा है मेरा ससुराल। दूसरी सहेली ने कहा, अंजू तू कुछ ही दिनों में बहुत बड़ी बड़ी बातें करनी सीख गई है। हाँ हाँ, अंजू कहने लगी दूसरी सहेली से, क्यों नहीं करेगी अंजू, अब बड़े घर में जो चली गई है, बड़े लोगों की बड़ी बातें हो गई हैं, हमें तो बड़ी बातें समझ में नहीं आती, एक छोटी सी बात मुझे बता दें। उसकी सहेली कहने लगी, जीजा जी से क्या क्या बातें होती हैं, कौन कौन से प्यार की बातें करती हो, हमें बता दोगी तो हमारे काम आ जाएंगी। और वो सहेलियां उसकी खिलखिलाकर हंस पड़ी। मंजू अंजू कहने लगी, चल बेशर्म, कुछ भी पूछती है, जब तेरी शादी होगी या किसी से प्यार हो जाएगा तो अपने आप बातें करने लग जाएगी, किसी से कुछ सीखने की जरूरत नहीं है, बेशर्म कहीं की। और अंजू शर्मा गई। जमुना बाई को देखकर सब की हंसी ठिठोली एकदम से रुक गई। जमुना बाई ने आकर कहा, अंजू दामाद जी को क्या क्या पसंद है, वो क्या पसंद करते हैं, रात के खाने में मैं वही खाना बना लेती हूँ और तुम दोनों जो खाना खाकर जाना। अपनी सासू माँ और ससुर जी से अनुमति लेकर तो आई हो ना अंजू, और उनके रात के खाने का इंतजाम करके आई हो ना। तो अंजू की माँ ने कहा, तो अंजू कहने लगी, उनको पता है कि हम देर रात से घर पहुंचेंगे, इन्होंने बता दिया है उनको, उनके लिए सारा खाने का इंतजाम करके आई हूँ माँ मैं, वो दोनों खा लेंगे। अंजू की माँ कहने लगी, फिर तो ठीक है, तुम दोनों खाना खाकर आराम से जा सकते हो, और यह तो बता दे कि मैं क्या क्या बनाऊं। जो अंजू की माँ अंजू से पूछने लगी, तो अंजू कहने लगी, माँ ज़्यादा कुछ मत करो, रात का खाना ये कम ही खाते हैं, रोटी सब्जी दाल बना दो, मिठाई तो हम संग लेकर आए हैं, इसमें से थोड़ी सी खा लेंगे, वैसे भी खुशी की मिठाई है तो उनको खाना ही पड़ेगा। और अंजू हंसने लगी। दोनों खाना खाकर जैसे ही शाम रात को जाने लगे, जमुना बाई बहुत भावुक हो गई। उसने आज महेंद्र का हाथ पकड़कर कहा, दामाद जी मैं बहुत गरीब हूँ, आपको कुछ नहीं दे पाई, मैं एक जोड़ी कपड़े लेकर आई थी आपके लिए और अंजू के लिए एक साड़ी, देखिए लेने से मना मत करना बेटा, मुझे बहुत दुख होगा नहीं तो। और उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। महेंद्र ने कहा, मम्मी जी इतनी अच्छी गुनी बेटी को कि माँ हो आप और आप गरीब नहीं हो सकती, और अब तो मैं भी आपके साथ हूँ, तो क्या मैं आपको अपना बेटा जैसा नहीं लगता? मुझे अपना बेटा मान लीजिए काकी, जिस माँ के ऐसे बच्चे हों वह माँ कैसे गरीब हो सकती है? और अब मैं आगे से आपको काकी नहीं माई कहा करूँगा, और गरीब शब्द भी कभी आपकी जबान पर नहीं आना चाहिए। जो महेंद्र ने भावुक होते हुए कहा। अपने दामाद की ऐसी बातें सुनकर जमुनाबाई का मन जो ममता की हिलोरे लेने लगा और उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बहुत सी खुशियां उसके आंचल में सिमट गई हों। अंजू और महेंद्र ने अब विदा ली और दोनों निकल पड़े। जमुनाबाई दोनों को जाते हुए देखकर सोचने लगी, कितनी सुंदर जोड़ी लग रही है, भगवान यह जोड़ी हमेशा बनाए रखना और इनको लंबी उम्र देना, खुशी से, और मेरी अंजू की झोली जो खुशियों से भर देना, उसे इतनी शक्ति देना प्रभु वह सबके जीवन में खुशियां भर दे। मैं तुम्हारे आगे नतमस्तक हूँ भगवान, और जीवन भर रहूंगी। मन में एक शांति की सी लहर उठी और जमुना बाई के मन में जो बहुत ही शांति का अनुभव हुआ। उधर घर पहुंचकर रात को लेट पहुंचे और वो लोग सो गए। सेठ सेठानी ने भी खाना खा लिया था। सुबह सुबह उठकर अंजू नहा धोकर तैयार हुई, फिर पूजा करके वह रसोई में गई चाय नाश्ते की तैयारी करने के लिए। थोड़ी देर बाद सुषमा जी रसोई घर में आई तो उसकी नज़र अंजू पर पड़ी। अंजू को देखा तो देखती रह गई। बहुत सुंदर लग रही थी आज अंजू। वह मनी मन सोचने लगी, सज धज कर अंजू कितनी सुंदर लग रही है, कौन कहेगा कि वह झुग्गी झोपड़ी से आई है और किसी बाई की लड़की है। बिल्कुल महलों की रानी लग रही थी। पहले की अंजू और आज की अंजू में जमीन आसमान का फर्क था। मेरा बेटा इसको देखकर पागल हुआ तो इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। खूबसूरत तो यह है ही, और आज सज धज कर तो बिल्कुल परी जैसी लग रही है। इसका रूप सौंदर्य खिले गुलाब के जैसे निखर गया है। साथ ही सारे कार्य भी वह बहुत निपुणता के साथ कर लेती है और बातों में भी इसकी बहुत मिठास है। संस्कार तो जमुनाबाई ने इसे बहुत अच्छे दिए हैं। तभी जो अंजू की नज़र अपनी सासू माँ पर पड़ी, वह बोली, मम्मी जी आज आप और पापा जी नाश्ते में क्या खाएंगे बता दीजिए, मैं वही बना देती हूँ। अंजू ने बड़े ही प्यार से अपनी सासू माँ से पूछा तो सुषमा जी बोली, ज़्यादा कुछ नहीं, कुछ हल्का फुल्का बना दो, सूजी का उपमा बना दो और साथ में चाय। तुम्हारे पापा जी का पेट जरा ठीक नहीं है, रात को कह रहे थे गैस बन रही है, तो हल्का फुल्का ही नाश्ता सही रहेगा। सुषमा ने भी बड़े प्यार से अंजू को देखकर कहा। सुषमा भी की ममता के सागर में जो हिलोरे मारने लगी थी। उसका मन हो रहा था कि वह अंजू की खूब तारीफ करे और कह दे कि अंजू आज तुम बहुत सुंदर लग रही हो, परंतु उसके शब्द जीभ पर आकर ही अटक कर रह गए।
तो अंजू कहने लगी, जी मम्मी जी मैं बना देती हूँ। और अंजू चाय लेकर जब अपने कमरे में पहुंची तो महेंद्र सो ही रहा था। उसने जाकर आवाज़ दी, छोटे सेठ साहब उठिए, आपके लिए बेड टी हाजिर है, कनीज आपके लिए चाय लेकर आइए, उठकर जरा पीने का कष्ट करें, नहीं तो ठंडी हो जाएगी। महेंद्र ने आंखें मलते हुए अंजू की ओर देखा और देखता रह गया। आज गुलाबी साड़ी में वह बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसकी आंखें इस खूबसूरती को देखे जा रही थी। उसके मन का सारा बंधन टूटकर बिखर गया। दिल की धड़कनें इतनी तेज हो गईं कि वह चाहकर भी अपने आप को रोक नहीं पाया और उसने अंजू का हाथ पकड़कर अपनी ओर खींच लिया। अंजू संभल नहीं पाई और जाकर उधर उनके ऊपर गिर पड़ी और उसने उसे अपनी बाहों में भर लिया और कहा कि ये मेरी कनीज है, मैंने आज तक इतनी खूबसूरत कनीज नहीं देखी। और उसने अंजू ने जो शर्मा कर अपना चेहरा ढक लिया। अंजू कहने लगी, आपको तो ऐसी मस्ती करने का मौका चाहिए, लीजिए चाय पी लीजिए, ठंडी हो रही है। तो महेंद्र कहने लगा, देखो अंजू, मैं तो तुम्हारा दीवाना हूँ, तुम्हारे प्रेम में पागल हूँ। और वह गुनगुनाते हुए कि मैं तो तेरे प्यार में पागल, उठकर बैठ गया। तो अंजू कहने लगी, पागल नहीं, आप महापागल हैं, पागल साहब, अब चाय पी लीजिए, ठंडी हो रही है। अंजू जो मुस्कुरा रही थी और कहने लगी कि सेठ जी बुला रहे हैं, आप जल्दी से तैयार हो जाइए। महेंद्र अंजू की ओर देख रहा था और कहने लगा, ऐसे क्यों बोल रही हो अंजू? तभी सुषमा जी ने आवाज़ दी, अंजू जरा इधर तो आओ। तो वह कहने लगी, मम्मी जी ने आवाज़ दी है, मैं जा रही हूँ नाश्ता तैयार करने, आप चाय पी लेना। कहकर अंजू रसोई की ओर निकल गई। अंजू ने नाश्ता टेबल पर लगा दिया। अंजू ने अपनी सासू माँ से कहा, मम्मी जी नाश्ता लगा दिया है, पापा जी तैयार हो गए कि नहीं? पापा जी तैयार हो गए कि नहीं? तभी सुषमा जी बोली, सुनिए जी, आप तैयार हुए कि नहीं? देखिए अंजू ने नाश्ता लगा दिया है, ठंडा हो जाएगा, जल्दी से आ जाइए। भगवान दास जी कहने लगा, ठीक है अभी आया। और भगवान दास जी जो आकर टेबल पर बैठ गए। चाय की घूंट पीकर भगवान दास ने कहा, आज तुमने चाय सही बनाई है, आज चाय में शक्कर नहीं है। चलो तुम्हें अब धीरे धीरे सब पता चल रहा है कि हम लोगों को क्या पसंद है और क्या नहीं, यह एक अच्छी बात है। अंजू कहने लगी, पापा जी आपके लिए टिफिन बॉक्स भी तैयार कर दिया है, मैंने जाते समय ले जाइएगा। अंजू ने बहुत ही प्यार से कहा। तो भगवान दास जी कहने लगे, इतनी जल्दी तुमने सब कुछ कर भी दिया, लगता है बहुत सुबह सुबह उठ जाती हो। तो और क्योंकि भगवान दास के चेहरे पर आश्चर्य और खुशी दोनों के भाव थे।
तो सुषमा जी कहने लगी, जब से मैंने इसे बता दिया है कि सुबह सुबह उठकर नहा धोकर पूजा करके ही रसोई में आना है, तब से सब कुछ वैसे ही कर रही है। मैंने उठकर देखा कि बिल्कुल तैयार होकर रसोई घर में खड़ी है नाश्ता बनाने के लिए। तो सेठ जी कहने लगे, अच्छा लगा देखकर, धीरे धीरे सब सीख रही है। और सुषमा जी भी जो अंजू की तारीफ करने लगी। सासू माँ के मुंह से तारीफ सुनकर आज अंजू के पांव जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। उसे ऐसा लग रहा था जैसे खुशी के पंख लगाकर वह हवा में उड़ी जा रही है। उसकी मुस्कुराहट कह उठी, चलो मेरा काम सासू माँ को पसंद आ रहा है, मैं उनका दिल जीतने के लिए धीरे धीरे सफल हो रही हूँ। तभी अंजू का देवर कहने लगा, भाभी बहुत बहुत बधाई हो, आपका परीक्षा परिणाम इतना अच्छा आया है, मुझे बहुत खुशी हो रही है और आपने परिणाम पर तो मुझे शर्म आ रही है, मैं तो गधा का गधा रह गया भाभी, कुछ नहीं कर पाया। कहते हुए शिव हंस पड़ा। तो अंजू कहने लगी, thank you देवर जी, और आपको भी बहुत बहुत बधाई। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपका परीक्षा परिणाम तो बहुत अच्छा आया है। किसने कहा आप गधे हैं, बताइए किसने कहा, मैं अभी उसकी खबर लेती हूँ। मेरे देवर जी को कोई गधा कहे, मैं चुप रहूं, ऐसा नहीं हो सकता। और अंजू भी जो शिव के साथ हंसने लगी। कल शाम को शिव कहने लगा, जब मैं लौट कर घर आया था तो आप मिली नहीं, तो आपको बधाई नहीं दे पाया। जब तक आप आए मैं खा पी कर सो गया, क्योंकि बहुत थक गया था। कल दिन भर कहाँ थे, अंजू ने पूछा, और क्या करते रहे? मैं भी शाम तक इंतजार करती रही थी आपका, आएंगे और फिर आपको ढेर सारी बधाई दूंगी। शिव कहने लगा, क्या करता भाभी, दोस्तों के साथ मटर गश्ती की, मूवी देखी, होटलबाजी की, खूब मस्ती की, कल बड़ा मजा आया। पढ़ाई पढ़ाई करते करते थक गया तो सोचा चलो आज पूरा दिन मस्ती की जाए। आप कहाँ चली गई थी, भैया और आप मूवी देखने गए थे क्या भाभी? अंजू कहने लगी, अरे नहीं, मैं तो दिन भर घर में थी, शाम को तुम्हारे भैया के साथ माँ के घर गई थी। मम्मी जी ने कहा था कि माँ को खुशखबरी दे आओ और अपने भाई बहनों को मिठाई खिला कर आओ, तो वहाँ गई थी। मम्मी जी ने रात का खाना खिलाकर ही मेरी माँ ने यहाँ भेजा था, इसलिए आने में देर हो गई। शादी के बाद मम्मी के घर जाकर सबसे मिलना, सहेलियों से मिलना और फिर इतनी अच्छी खबर दी सबको, कैसा लगा आपको भाभी? तो अंजू कहने लगी, बहुत मजा आया देवर जी, माँ ने भाई बहन ने मिलकर, सहेलियां भी आ गई थी, सबने बहुत मस्ती की। परीक्षा परिणाम का सुनकर तो सब बहुत खुश हुए, सबने बधाइयाँ दी। आसपास के सभी आंटियां थीं जो मुझे बधाइयाँ देने आई। अब आप यह बताइए कि देवर जी नाश्ते में आप क्या खाएंगे, आपके लिए नाश्ता और गर्मा गर्म चाय बना देती हूँ। शिवम बोला, कल बाहर थोड़ा ज़्यादा खा लिया था भाभी, इसलिए अभी तो मैं सिर्फ हल्का फुल्का ही कुछ खाऊंगा।
तो वह कहने लगी, मम्मी जी और पापा जी के लिए मैंने सूजी का उपमा बनाया था, वही गर्म करके दूँ और गर्मा गर्म चाय बनाकर देती हूँ। तो वह शिवम कहने लगा, बढ़िया, आपकी बुद्धि का तो कोई शानी नहीं है भाभी, आप मन की बातें कैसे समझ लेती हो? मेरा भी सूजी का उपमा खाने का मन हो रहा था, अच्छा हुआ आपने पहले ही बना दिया। जो वह कहने लगी, ठीक है देवर जी। और शिव मन चाहा नाश्ता पाकर खुशी से झूम उठा। शिव को हंसते देखकर अंजू भी उससे बातें करते हुए हंसने लगी। दोनों को बातें करते हुए देखकर महेंद्र को बड़ा अच्छा लगा। उसने अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहा, देवर भाभी में इतना हंस हंस के क्या बातचीत हो रही है? किसकी बुद्धि की शानी नहीं है? मुझे भी तो बताओ। महेंद्र तैयार होकर नाश्ता करने के लिए आया और आते ही सवालों की झड़ी लगा दी। शिवम बोला, भैया भाभी की बुद्धि के बारे में बात कर रहे हैं, मेरे मन की बात समझ लेती हैं, इसलिए मैंने कहा आपकी बुद्धि का कोई सानी नहीं है। सूजी का उपमा खाने का मेरा मन हो रहा था तो पता चला कि भाभी ने पहले ही बनाकर रख दिया है। महेंद्र कहने लगा, तो अपनी भाभी की तारीफ कर रहे हो? तो महेंद्र कहने लगा, देखो यह बात तो मुझे बहुत पहले से पता थी शिव, तभी तो मैंने इसका हाथ नहीं छोड़ा, घर में लाकर ही हाथ छोड़ा है। और महेंद्र हंसने लगा। अंजू कहने लगी, देवर जी के सामने मेरा मजाक मत उड़ाइए, आपको हमेशा मजाक ही सोचता है, सीरियस होकर भी बात करना तो आता ही नहीं है आपको। आपको तब से मैंने सीरियस देखा था जब मम्मी जी पापा जी ने शादी के लिए मना कर दिया था, तब तो आपकी शक्ल देखने लायक थी। अंजू भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, उसने भी जो महेंद्र को छेड़ते हुए कहा। तो महेंद्र कहने लगा, मेरी शक्ल देखने लायक थी और क्या तुम्हारी शक्ल बहुत खिली हुई थी? तुमने देखी थी आईने में अपनी शक्ल? महेंद्र ने नहले पर दहला मारा। तो अंजू ने देखा कि देवर के सामने बातें थोड़ी ज़्यादा हो रही हैं, तो बातों पर लगाम देते हुए उसने कहा, ठीक है ठीक है, अब आप नाश्ता करके आ जाइए और आपकी चाय भी ठंडी हो रही है, फिर आपको जाना भी है। अब जब नहले पर दहला पड़ा तो बात पलट दी। महेंद्र कहने लगा, बहुत चतुर हो तुम, और अंजू की ओर देखकर हंसने लगा। नाश्ता करके महेंद्र दुकान की ओर निकल गया। दोनों देवर भाभी बैठे हुए थे नाश्ते की टेबल पर और शिव ने पूछा, भाभी आगे का क्या सोचा है कुछ? तो इंदु कहने लगी, किस बारे में? शिव बोला, पढ़ाई के बारे में। और किस बारे में? आगे पढ़ना है कि नहीं? इतना रिजल्ट इतना अच्छा आया है आपका भाभी, तो आगे की पढ़ाई मत बंद करना। तो अंजू कहने लगी, पढ़ना तो है, मम्मी जी पापा जी ने भी जो आज्ञा दे दी है, पर सोच रही हूँ कौन से कॉलेज में एडमिशन लिया जाए, आप ही बता दीजिए देवर जी। जिस तो शिवम कहने लगा, जिस कॉलेज से भैया ने बीए किया है, शहर का जाना माना कॉलेज है, मैं तो सोच रहा हूँ उसी कॉलेज में एडमिशन लूँगा, आप भी ले लीजिए, दोनों एक साथ जा सकते हैं कॉलेज।
अंजू कहने लगी, अच्छा रहेगा, पर पहले मैं तुम्हारे भैया से पूछ लूं, उनकी अनुमति मिल जाएगी तो जहां पर एडमिशन करा देंगे वहीं से कर लूंगी। अंजू ने भी समझदारी दिखाई। अंजू और शिव को हंस हंस कर बातें करते हुए देखकर सुषमा जी को थोड़ा अटपटा सा लगा और मन में एक जलन की भावना पैदा हो गई। अपनी भावनाओं को सुषमा जी दबा नहीं पाई और उन्होंने भी कटाक्ष करते हुए कहा, दोनों देवर भाभी में क्या बातें हो रही हैं, इतना हंस हंस कर, जरा मुझे भी तो बताओ कौन सी बात पर इतनी खुशियां मनाई जा रही हैं। शिवम बोला, कुछ नहीं मम्मी, कॉलेज के बारे में बातें कर रहे हैं हम दोनों। भाभी को कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, मुझे कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, इस बारे में। अच्छा किया मम्मी जी, आपने भाभी को अनुमति दे दी आगे की पढ़ाई के लिए। भाभी जैसी स्टूडेंट बहुत कम देखने को मिलती हैं, कितनी अच्छी प्रतिभा नष्ट नहीं होनी चाहिए, शिव समझदारी दिखाते हुए कह रहा था। तो सुषमा जी कहने लगी, तू तो बड़ा समझदार हो गया रे शिव, और भाभी की बहुत तरफदारी कर रहा है। भाभी ने कौन सा जादू चलाया तुझ पर? सुषमा के चेहरे पर हल्की सी चिंता की रेखा थी। तो शिव कहने लगा, भाभी कोई जादूगर नहीं है क्या मम्मी जो जादू चलाएगी? उनका तो एक ही जादू है, अच्छी अच्छी बातें करती हैं और अच्छा खाना बनाकर प्यार से खिलाती हैं। मम्मी की बातों से असहमति जताते हुए शिव ने थोड़ा सा चिढ़कर कहा। तो फिर वह थोड़ा सा अपने आप को शांत करते हुए कहने लगा, अच्छा भाभी, अच्छा मम्मी, मुझे भी आज दोस्तों के साथ जाना है कॉलेज देखने के लिए। चाय अच्छी थी भाभी और उपमा भी बहुत अच्छा बनाया आपने, अब मैं चलता हूँ, कहकर शिव वहां से निकल गया। तो इंदु कहने लगी, मम्मी जी आज दोपहर के खाने में क्या बनाऊं आपके लिए? अंजू की सास ने कहा, केवल मेरे लिए बनाओगी क्या, तुम नहीं खाओगी? उसकी सास ने पूछा। तो वह कहने लगी, नहीं मम्मी जी, पूछ रही थी आपकी पसंद का बनाऊंगी। सुबह मटर गोभी की सब्जी बनाई थी टिफिन में देने के लिए, वही बची है, दो रोटी बनाकर खा लूंगी, मैं भी आपके लिए अलग से कुछ बना देती हूँ, क्या बनाऊँ समझ में नहीं आ रहा। तो सुषमा जी कहने लगी, तुम्हें जो ठीक लगे वही बना लेना, बस तेल मसाला कम डालना। सुषमा ने शिव को गुस्सा होते हुए देखकर स्वयं को शांत करते हुए कहा था, ठीक है। अंजू कहने लगी, मम्मी जी मैं आपको थोड़ी सी दाल और भिंडी की सब्जी बना देती हूँ, साथ में रोटी और चावल। अंजू ने जो बहू का कर्तव्य निभाते हुए कहा। तो सुषमा बोली, जैसी तुम्हारी इच्छा, खाना तुम अच्छा बनाती हो, कहकर सुषमा दूसरे कमरे में चली गई। अपनी सासू माँ की इतनी उदारता से बात करते हुए अंजू अपनी तारीफ सुनते हुए अंजू को बड़ी हैरानी हुई और मन में खुशियों की लहर उठने लगी। पहले सासू माँ की कड़वी बातें सुनकर मन का शीशा चटक कर जो दरारें आ गई थी वह धीरे धीरे मिटने लगी और मन की खुशी होठों पर मुस्कान बनकर खिल उठी।
अंजू अब सुबह सुबह नहा धोकर तैयार होकर नाश्ता बनाकर पापा जी और महेंद्र के लिए टिफिन भर के रख देती, सबको चाय बनाकर देती। उसके बाद स्वयं अपना टिफिन भरकर कॉलेज के लिए निकल जाती। अंजू के कॉलेज निकलने से पहले जुमना जो आ जाती थी और दोपहर के खाने में जो सुषमा जी के लिए क्या क्या बनाना है उसे समझा जाती थी। शेष कार्य तो जुमना को खुद ही पता था कि क्या करना है, बाकी का काम वह जमुना बाई संभाल लेती थी। बेटी कॉलेज जाने लगी, इस बात से जमुना बहुत खुश थी, इसलिए खुशी खुशी सारा काम करती, कहीं किसी बात की कमी न रह जाए, इसलिए सुषमा से पूछ पूछ कर सारे कार्य और अधिक सोच समझ कर कर लेती। जुमना का सभी कार्य के प्रति समर्पण भाव देखकर सुषमा आजकल उससे प्रसन्न रहने लगी थी। जुमना भी किसी बात की शिकायत होने का मौका नहीं देती थी। अंजू के कॉलेज से लौटने के बाद ही वह अपने घर वापस जाती थी। उसके बाद जो काम रहते थे उन्हें अंजू जो निपटा देती थी। कॉलेज से आते ही सबसे पहले अंजू सुषमा से पूछती, मम्मी जी आपने खाना खा लिया है क्या, या आपको चाय तो नहीं पीनी है? अंजू का व्यवहार धीरे धीरे सुषमा के दिल को पिघलाने लगा था। वह पहले से अधिक खुश रहने लगी थी। इस तरह अंजू की पढ़ाई भी एक सही दिशा में चल रही थी। एक दिन अंजू तैयार होकर कॉलेज जाने के लिए निकली तो सामने पड़ोस की श्रीमती मिश्रा सामने पड़ गई। अंजू को सर से लेकर पांव तक घूर घूर के तिरछी नजर से देख रही थी। अंजू ने उन्हें शालीनता से नमस्ते किया और उसने नमस्ते का जवाब भी नहीं दिया और बुदबुदाने लगी, ये चली बाई की बेटी कॉलेज, ऐसा लग रहा है जैसे कोई राजकुमारी हो, नखरे तो देखो कितनी सज धज कर कॉलेज जा रही है, सबको दिखाने के लिए कि मैं अब महारानी बन गई हूँ। बेचारे सेठ भगवान दास जी और सुषमा दोनों की छाती पर मूंग दल रही है। समाज में इन्हें मुंह दिखाने लायक भी नहीं छोड़ा, शर्म हया तो है नहीं इन लोगों को। अंजू को लगा कि किसी ने विष से बुझा हुआ तीर छोड़ दिया उस पर और वह तिलमिला कर रह गई, परंतु अपने आप पर संयम रखकर उसने कहा, मुझे आपसे क्या परेशानी है आंटी जी, मैं तो आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, बेशरम जैसा तो मैंने कोई काम नहीं किया। रहा सवाल मेरी सासू माँ और ससुर जी की, तो उनको कोई परेशानी नहीं है मुझसे, फिर आप क्यों परेशान हो रही हैं? यह कहकर अंजू आगे निकल गई। अंजू की विवेकपूर्ण नम्रता से कही गई बातें सुनकर श्रीमती मिश्रा जी जो सकपका गई और मुंह बिचकाकर अपने घर के अंदर चली गई। दोपहर का खाना खाकर सुषमा धूप सेकने के लिए अपने बरामदे में जाकर बैठकर जो पत्रिका पढ़ रही थी, तभी गेट से आती हुई श्रीमती तनुजा अग्रवाल दिखाई दी। तो सुषमा जी बोली, आओ आओ तनुजा, आओ बैठो, आप भी धूप सेक लो। सुषमा ने बड़े आदर से उनको अंदर बुलाया। तनुजा ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, और कैसा हाल चाल है, सब कुछ कैसा चल रहा है? उसके मन में घर की बातें जानने की उत्सुकता उसके चेहरे से झलक रही थी। सुषमा ने भी कहा, अच्छा चल रहा है, और आप सुनाइए, आपका सब कैसे चल रहा है? तो वह कहने लगे, हमारे साथ क्या हुआ है, हमारा तो सब कुछ पहले से ही अच्छा चल रहा है। आपसे इसलिए पूछ रहे हैं सुषमा जी क्योंकि अभी अभी महेंद्र की शादी हुई है, नई नई बहू घर में आई है।
बहू के साथ बात बन रही है या नहीं? या फिर तनुजा ने कटाक्ष करते हुए कहा तो वह कहने लगी, सुषमा जी क्यों नहीं बनेगी? अंजू बहुत अच्छी लड़की है, बहुत समझदार है, बहुत सेवा करती है हमारी। सुषमा ने भी जो समझदारी दिखाते हुए कहा तो वह कहने लगी, समझदार है तो क्या हुआ, है तो बाई की लड़की और नीच जात की लड़की, जात पात लेकर कोई लड़ाई थोड़ी ना होती होगी। तनुजा ने जो एक कटाक्ष का बांध छोड़ दिया। तो वह कहने लगी, वह लड़ने वाली लड़की नहीं है। सुषमा जी बोली, वह बहुत सम्मान देती है हमें। और वह अंजू की तारीफ करने लगी। तो वह कहने लगी, तनुजा जी आप तो ऐसी प्रशंसा कर रही हैं सुषमा जी जैसे बरसों से नाता है आपका, और आज उसे कॉलेज जाते हुए देखा मैंने, कॉलेज जाती है तो फिर सेवा कब करती होगी? तनुजा ने एक और प्रश्न दाग दिया। तो सुषमा जी बोली, सुबह सुबह उठकर चाय नाश्ता बनाकर महेंद्र और उसके पापा को टिफिन बनाकर तैयार होके फिर जाती है कॉलेज, और बाकी का काम उसकी माँ जमुना संभाल लेती है, हमें कोई परेशानी नहीं उठानी पड़ती। और सुषमा ने जो अपनी पड़ोसन को समझाते हुए कहा, तो वह बोली, आपने अपनी बहू को कॉलेज जाने की अनुमति दी कैसे? क्या करोगी पढ़ा लिखा कर, कोई कलेक्टर बनेगी क्या? घर गृहस्थी संभाल ले, सास ससुर की सेवा कर ले, और क्या चाहिए? फिर जमुना बाई अभी भी बाई का काम करती है। आप लोगों को यह अच्छा लगता है कि माँ बाई और बेटी बहू? तनुजा ने अपनी भौहें चढ़ाते हुए जो फिर से कटाक्ष मारा। तनुजा की बातें सुषमा को तीर की जैसे चुभी तो उसके चेहरे पर एक तनाव की लकीर खिंच गई। उसने मन ही मन क्रोध आ रहा था, परंतु अपने क्रोध का वह क्या कैसे सम करती, उसने अपने आप को संभाला। अंजू अब हमारे घर की बहू है, उसके बारे में आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए। और रहा सवाल जमुना का, तो वह बाई का काम नहीं करती है आजकल। अंजू कॉलेज चली जाती है, इसलिए वह उसकी सहायता करने आती है, और फिर वह आजकल कहीं भी बाई का काम नहीं करती। कॉलेज जाने की अनुमति हम लोगों ने ही अंजू को दी है, क्योंकि वह बहुत अच्छी छात्रा है और पढ़ने में उसका बहुत मन है। उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आया है। उसकी प्रतिभा को हम नष्ट नहीं होने देना चाहते और सारा कार्य संभालते हुए बहुत समझदारी से यह सब वह निभा रही है, तो हम क्यों मना करें? हमारा बेटा महेंद्र भी चाहता है उसे पढ़ाना, उसका दिल भी हम नहीं दुखाना चाहते। ना चाहते हुए भी सुषमा ने एक सांस में सारी बातें तनुजा से कह दी। तो वह कहने लगी, अंजू को कॉलेज से आते हुए देखकर तभी दोनों चुप हो गईं। दोनों को चुप देखकर अंजू को कुछ आशंका हुई, हो ना हो पड़ोस की आंटी मेरे बारे में कुछ बातें अवश्य कर रही होगी, तभी मुझे देखकर एकदम से चुप्पी साध ली है। पास आकर उसने आंटी को नमस्ते किया और सुषमा जी से पूछा, मम्मी जी आपने खाना खा लिया? आपको चाय पीनी है तो मैं दोनों के लिए चाय बना देती हूँ, धूप में बैठकर चाय पी लीजिए। सुषमा जी बोली, नहीं नहीं, मुझे चाय नहीं पीनी है। और तनुजा जी कहने लगी, मैं हर किसी के हाथ की चाय नहीं पीती, और वह मुंह बनाने लगी। अंजू बहुत अच्छी चाय बनाती है, सुषमा कहने लगी, पी के देख लो एक बार, आप भी कायल हो जाओगी। तब वह तनुजा ने जब देखा कि सास बहू का बुराई पुराण खोल कर नहीं बैठी तो उसे ज़्यादा मज़ा नहीं आया। उसने कहा कि अच्छा तो सुषमा मैं चलती हूँ, बच्चे आ गए होंगे, देखती हूँ जाकर, उसको चाय वाय तो नहीं पीना है। वह उठकर अपना समूह लेकर चली गई। रात को भोजन के पश्चात जब सेठ भगवान दास अपने कमरे में आए तो सुषमा का चेहरा थोड़ा मुरझाया हुआ था। भगवान दास ने देखा और पूछा, क्या बात है सुषमा, तुम्हारा मन कुछ अच्छा नहीं लग रहा या तबीयत अच्छी नहीं है? जब से दुकान से आया हूँ तुम कुछ ज़्यादा बोल नहीं रही हो और चेहरा भी तुम्हारा उतरा हुआ सा है। अंजू के साथ कुछ हो गया है क्या? सुषमा बोली, नहीं, अंजू से क्या होगा, अंजू ज़्यादा कुछ बोलती ही नहीं है। कॉलेज से आकर फिर अपने काम में जुट गई, चाय बना कर दी और फिर लग गई रात का खाना बनाने में। और फिर क्या हो गया तो भगवान दास ने थोड़ा चिढ़ते हुए पूछा, क्यों मुंह लटका कर बैठी हुई हो? तब सुषमा कहने लगी, वो पड़ोस की तनुजा आई थी दोपहर में, बहुत सारी बातें सुना कर गई है। बहू को क्यों पढ़ाती हो, क्यों कॉलेज भेजती हो, बहू की माँ तुम्हारे यहाँ बाई का काम करती है, अभी भी तुम्हें बुरा नहीं लगता? पता नहीं क्या क्या बक रही थी वो। सुषमा का जो उसे गुस्सा आने लगा और उसकी आंखें गुस्से में लाल होने लगी। तो सेठ जी कहने लगे, तुम क्यों बैठ जाती हो इन सब के बीच में और क्यों उलझती हो तुम इन बातों में? तुम्हें तो पता है कि हमारे बेटे ने जब से शादी की है तो हमें भी बहुत कुछ सहना पड़ा है। गुस्सा करके अपनी तबीयत खराब करने का कोई अर्थ नहीं है। भगवान दास अपनी पत्नी को समझा रहे थे। तो सुषमा कहने लगी, तो क्या समाज में उठना बैठना छोड़ दें, किसी से मिले ही नहीं, बातें ही नहीं करें? सुषमा ने खींच कर कहा। तो सेठ जी कहने लगे, उठो बैठो बातें भी करो, पर काम की बातें करो, घर की बातें नहीं। कोई घर की बातों को कुरेदना चाहे तो हाथ जोड़कर कह देना, हमें क्षमा करिए, हम इस बारे में बात नहीं करना चाहते, इसी में समझदारी है। सुषमा जब थोड़ा शांत हो गई तो भगवान दास ने उसके हाथ में एक शादी का कार्ड थमाते हुए कहा, आज चिमन लाल आया था दुकान में अपनी बड़ी बेटी की शादी का कार्ड देने। मैंने कार्ड तो ले लिया पर सोचा नहीं कि शादी में जाना है कि नहीं जाना, तुम्हारी राय भी जाननी है। महेंद्र की शादी में वो आया नहीं था तो हम क्यों जाएं? सुषमा जी ने कहा, उसके बेटे की शादी में हमारी इतनी बेइज्जती की है उसने, मुझे नहीं जाना है शादी में। महेंद्र ने क्या कहा है, वह जाएगा शादी में? सुषमा ने चिढ़ते हुए कहा। तो सेठ जी बोले, तुम औरतों को बिना कुछ सोचे समझे क्रोध आ जाता है। अगर किसी की शादी में भी नहीं जाएंगे तो हम समाज से कट नहीं जाएंगे। वह नहीं आया तो नहीं आया, वह उसकी मर्जी थी, पर हम जाएंगे शादी में। महेंद्र ने भी यही कहा है, पापा आप और मम्मी चले जाना। भगवान दास अब थोड़ा नाराज होते हुए बोले, तो सुषमा जी कहाँ पीछे रहने वाली थी। वह बोली, क्रोध तो आपकी नाक पर सवार रहता है, केवल हम औरतों को दोष मत दिया करो। और ठीक है ठीक है, जब मुझे आराम करने दो, अब नींद आ रही है, मैं बहुत थक गया हूँ, सेठ जी कहने लगे। और इस बार बारे में विचार विमर्श करेंगे कल। और भगवान दास सोने चला गया। चिमन लाल की बेटी की शादी की रौनक बिल्कुल जो बहुत अच्छी थी। चारों ओर सहनाइयाँ गाने बजाने की आवाज़ गूंज रही थी। घर की सजावट इतनी सुंदर तरीके से की गई थी कि देखने वाला देखता रह जाए। चिमन लाल और उसकी पत्नी मेहमानों के स्वागत के लिए मुख्य गेट पर हाथ जोड़े खड़े हुए थे। जैसे ही दोनों ने भगवान दास और सुषमा को देखा, दोनों के चेहरे की हंसी की उजली किरण जैसे अमावस की काली रात में बदल गई हो। दोनों ने बड़े ही ठंडे तरीके से कहा, आओ आओ सेठ भगवान दास आइए, भाभी जी पधारिए, आप दोनों आए देखकर हमें बड़ी खुशी हुई, आइए अंदर जाकर बैठ जाइए। और दोनों दूसरे मेहमानों के स्वागत में लग गए। भगवान दास और सुषमा को लगा जैसे किसी ने उनके गालों पर प्यार से थप्पड़ मार दिया हो। दोनों जाकर वहीं पर बैठ गए जहां पर सारे मेहमान बैठे हुए थे। जहां पर भगवान दास और सुषमा बैठे थे, वहीं पर थोड़ी दूरी पर पड़ोस के भावेश निगम और उनकी पत्नी सुनैना बैठी हुई थी। भावेश और उनकी पत्नी ने जैसे ही भगवान दे दास और सुषमा को देखा तो दोनों अनजान बनते हुए अपना चेहरा फेर लिया और किसी और से बातचीत करने में मगन हो गए। दोनों का ऐसा व्यवहार देखकर सेठ भगवान दास और सुषमा को लगा कि किसी ने मुंह चुराकर कह दिया हो, तुम दोनों की अब कोई इज्जत नहीं है समाज में। वे चुपचाप बैठ गए, किसी से कुछ नहीं कहा। थोड़ी देर बाद सुषमा के कानों में फुसफुसाने की आवाज पड़ी तो उसने पलट कर देखा, सुनैना अपनी सहेली से कह रही थी, देखो मेरे बगल में जो दो लोग बैठे हैं ना, ये वही लोग हैं जिनके बेटे ने बाई की लड़की से शादी कर ली है, जो नीच जात की भी है। और दोनों तिरछी नजर से भगवान दास और सुषमा को देखकर खिलखिलाकर हंसने लगी। सुनैना की सहेली ने फुसफुसा कर कहा, बात तो मैंने भी सुनी है, पर यह पता नहीं था कि ये वही लोग हैं। ऐसे बैठे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं, चेहरे पर कोई सिकन ही नहीं है। लोगों के बीच में उठने बैठने में इनको शर्म नहीं आती। अपनी बिरादरी में, रिश्तेदारों में अपनी शकल कैसे दिखाते हैं। छी, मैं होती तो ऐसे बेटे को ही त्याग देती। अरे गलती बेटे की नहीं है, वह कहने लगी, गलती तो माँ बाप की होती है जो बच्चों को अच्छे संस्कार नहीं दे पाते। अच्छे संस्कार दिए होते तो आज यह दिन देखना नहीं पड़ता। हमें भी निमंत्रण पत्र दिया था, पर ऐसी शादी में कौन जाता। सुनैना जो कहने लगी और हंसने लगी, उनकी शादी में जाकर हमें अपने बच्चों को थोड़ी बिगाड़ना है। सुषमा के कान और अधिक सुन नहीं पा रहे थे। उसकी पलकें भीग गईं। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी ने सीने से जो कलेजे को निकाल कर टुकड़े कर दिए हैं। उसने सेठ जी से कहा, चलो जी, मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, अब मैं जाना चाहती हूँ। सेठ जी कहने लगे, ऐसे कैसे चले जाएंगे, चिमनलाल क्या सोचेगा, जब आए तो थोड़ी देर और बैठ जाओ।
और वह कहने लगी, आपको अपने दोस्त की चिंता लगी है तो आप बैठिए, पर मैं जा रही हूँ, मुझे और यह सब बातें नहीं सुनी जाएंगी। आपको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर मुझे बहुत फ़र्क जो पड़ता है। सुषमा दुखी होकर जो खड़ी हो गई। उधर घर पर महेंद्र और अंजू खाने की टेबल पर बैठे हुए थे। दोनों खाना खा चुके थे, परंतु बैठकर बातें कर रहे थे। अचानक गाड़ी की आवाज़ सुनाई दी। अरे, महेंद्र कहने लगा, माँ पापा इतनी जल्दी आ गए? महेंद्र की बात सुनकर अंजू ने दरवाजे तक जाकर देखा, सचमुच मम्मी जी पापा जी आ गए हैं, पर इतनी जल्दी क्यों आ गए? अभी तक तो शादी की रस्म भी पूरी नहीं हुई होगी। क्या बात है, दोनों की तबीयत तो ठीक है ना? आप जाकर पूछ लीजिए। जो अंजू कहने लगी तो महेंद्र गया और पूछने लगा। जब वो दोनों अंदर आ गए, क्या हुआ पा, बा, क्या बात हो गई पापा जी, क्या हुआ, आप लोग इतनी जल्दी कैसे आ गए? अभी तक तो शादी पूरी भी नहीं हुई होगी, आप लोगों की तबीयत तो ठीक है ना? सेठ जी बोले, हमारी तो तबीयत से क्या करना है, हम अब हम जिए चाहे मरे, उससे तुम लोगों को क्या है, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सुषमा जी ने भी गुस्से में कहा, तुम लोगों को क्या लेना है? दोनों का गुस्सा देखकर तो वे चुप हो गए। वे बोले, अब तक तो सब ठीक चल रहा था, अचानक क्या हो गया? क्यों माँ ऐसी बातें कर रही है? महेंद्र ने बड़ी शांति से पूछा। हम लोग तुम दोनों को देखकर उल्टी पुल महेंद्र ने बड़ी शांति से पूछा, माँ क्या हो गया, ऐसी बातें क्यों कर रही हो? तो सुषमा जी बोली, वहाँ पर लोग हम दोनों को देखकर उल्टी सीधी बातें कर रहे थे और हंस रहे थे। चिमन लाल ने भी हमारे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया। कोई बात नहीं कि हमसे कैसे ठहरते हैं वहाँ पर, बताइए, जब कोई भी सब तरह तरह की बातें बना रहे थे तो कैसे ठहरते हम, हमारा तो जीना मुश्किल हो गया। कहते कहते सुषमा रो पड़ी। तो महेंद्र बोला, चिमनलाल अंकल का व्यवहार तो शुरू से ही अच्छा नहीं है माँ। मैं जब अपनी शादी का कार्ड देने गया था तब भी मुझे बुरा भला कहा था और हमारी शादी में भी नहीं आए। मुझे तो आप लोगों का जाना अच्छा नहीं लग रहा था, पर मैंने कुछ नहीं कहा। मैंने सोचा आपको जैसा अच्छा लगे वैसा करो, तो हम सब जगह जाना छोड़ दें। अब जो सेठ जी गुस्से में बोले, समाज में उठना बैठना छोड़ दें। और तो महेंद्र कहने लगा, सब लोग चिमनलाल जैसे तो नहीं होते पिताजी, बहुत लोग हमारी शादी में आए थे। एक चिमनलाल के साथ उठेंगे बैठेंगे नहीं तो हम जी नहीं पाएंगे क्या? वैसे भी ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना भी नहीं चाहिए, उन जिनके विचार ही खराब हों। यह लोग कभी किसी के बारे में अच्छा नहीं सोच सकते। जब से हमारा व्यवसाय अच्छा चल पड़ा है, चिमनलाल को तो हम फूटी आंख नहीं सुहाते। यह बात आपको समझ में आए या ना आए, मुझे बहुत अच्छे से पहले से ही समझ में आ गई है। दूसरों को लेकर हम अपने घर की शांति भंग करें, यह कहाँ तक सही है? माँ, महेंद्र कहने लगा, हम सब अपने घर में खुश हैं, आप दोनों ने खाना खा लिया?
और उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाया था कि सुषमा गुस्से में अपने कमरे की ओर चल दी और सेठ जी जो उसके पीछे पीछे चले गए। पता नहीं मम्मी जी पापा जी को क्या क्या बातें वहां पर सुननी हो पड़ी होंगी। अंजू कहने लगी, उनके लिए तो मुझे बहुत बुरा लग रहा है, यह सब हमारे कारण ही हुआ है, मुझे इसी बात का डर था। और अंजू की आंखों में आंसू आ गए। वह और उसके मन में अपराध बोध ने घर कर लिया। तो महेंद्र कहने लगा, अंजू हमने कोई अपराध नहीं किया, ना ही हमने कोई गलत कदम उठाया है। हमने शादी की है माँ पापा की राजी लेकर, उनकी अनुमति लेकर, उनके विरुद्ध जाकर नहीं की। रहा सवाल बरादरी और समाज वालों का, तो कुछ बातें तो कर लोग जो बनाते ही हैं, चाहे हम शादी अपनी जात में भी करते तब भी लोग होते हैं जो तरह तरह की बातें बनाते हैं, दूसरों को सुख चैन से नहीं रहने देते। उनके जो उनका घर में बिगाड़ना, उनको तरह तरह की बातें करने में ही आनंद आता है। अगर हमने समाज वालों और बरादरी वालों के सामने अपना दिल, दिल खोल दिया तो वह कभी हमें शांति से जीने नहीं देंगे। मेरा अनुभव तो यही कहता अंजू, अगर हम कोई अच्छा कार्य भी करेंगे तो यह समाज हम पर तब भी उंगली उठाने से बाज नहीं आएगा। अरे इनका तो काम ही है लोगों की टांगे खींचना। अगर किसी को आगे बढ़ना है तो यह पीछे खींचेंगे ताकि वह आगे ना बढ़ पाए। किसी को हंसते हुए देखकर इन्हें बड़ा दुख होता है। वे चाहते हैं कि हम उनके सामने रोएं, गिड़गिड़ाएं। और महेंद्र ने अपने विचार और अपने मन की भड़ास अंजू के सामने निकाल दी। समाज में सब लोग बुरे नहीं होते, कुछ लोग अच्छे भी होते हैं। आवश्यकता पड़ने पर जो अच्छे बुरे लोगों की पहचान हो जाती है। अच्छे लोगों का स्वागत करें, बुरे लोगों से दूरी बनाकर रहें, तभी हम शांति से रह सकते हैं। अंजू ने जो बड़ी समझदारी से अपनी बात कही। महेंद्र कहने लगा, चलो अंजू अब आराम करते हैं, मैं बहुत थक गया हूँ। इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है, जितना सोचेंगे उतना दिमाग पर दबाव पड़ेगा, जो कि हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। सुबह उठकर मम्मी पापा से बात करेंगे, कहकर महेंद्र अपने कमरे की ओर बढ़ गया। अंजू भी साथ साथ चल दी। अगले दिन रविवार था, इसलिए अंजू और शिव की कॉलेज की छुट्टी थी। महेंद्र के ऊपर आज कार्य का बोझ थोड़ा अधिक था, क्योंकि रविवार को ग्राहक अधिक आते हैं दुकान पर। सुबह सुबह तैयार होकर नाश्ता करके महेंद्र और भगवान दास दुकान पर चले गए। थोड़ी देर बाद जुमना बाई काम पर आई तो अंजू माँ का हाथ बटाने के लिए साथ बैठकर बर्तन मांजने लगी। तभी सुषमा किचन में आई और उसके चेहरे से साफ दिखाई दे रहा था कि रात का गुस्सा अभी तक उतरा नहीं है। वह रात को जो अपमान का घूंट पीकर सोई थी, उसका असर अभी तक उसके मन पर था और उसकी जीभ का स्वाद ही ऐसा कसैला हो गया था कि जाने का नाम नहीं ले रहा था। जब तक वह मन का गुबार किसी पर न निकाल ले, तब तक उसके मन को शांति नहीं मिलनी थी और वह मौका ढूंढ रही थी उस अपमान का बदला किस तरह लिया जाए। अंजू को बर्तन मांजते हुए देखकर उसे मौका मिल गया और गुस्सा फिर नाक पर सवार हो गया। उसने तुनक कर कहा, तुम क्यों बर्तन मांज रही हो अंजू? तुम इस घर की बहू हो, नौकरानी नहीं। बर्तन मांजना जुमना बाई का काम है तो जुमना को ही करने दो। और जरा हमारे मान सम्मान का भी थोड़ा ध्यान रखा करो। तुम इस घर की बहू हो, जमुना से संबंध उतना ही रखो जितना कि मालकिन और एक बाई के साथ होता है। आखिरी वाक्य ने जैसे अंजू के दिल पर हथौड़ा मार दिया और दिल कांच की तरह टुकड़े टुकड़े होकर बिखर गया। अंजू लहूलुहान होकर कराह उठी। आज उसका धैर्य का बांध टूट गया। फिर भी स्वयं को संयत करके उसने धीरे से कहा, मम्मी जी, वो मेरी माँ है, आपके यहाँ काम करती है, इसलिए केवल बाई नहीं हो गई। बाई भी एक इंसान है, उसकी भी भावनाएं होती हैं, उसको भी दुख होता है। औरों की तरह इतने कड़वे शब्दों का प्रयोग करके आपने मेरा और मेरी माँ का हृदय छलनी कर दिया है, वरना मैं कभी आपकी बातों का जवाब नहीं देती और बुरा भी नहीं मानती। आज आपने बहुत अति कर दी मम्मी जी। अपने घर के बर्तन मांजने से किसी के सम्मान को ठेस नहीं लगती। अपना काम स्वयं करना कोई बुरी बात नहीं है। दोनों की बातें सुनकर जमुना बाई की आंखों में आंसू बहने लगे। डर से उसका पूरा शरीर कांप रहा था। उसने रोते रोते कहा, बस मालकिन, और कुछ मत कहिए। कल से मैं काम पर नहीं आऊंगी और ना ही अंजू से मिलूंगी। मैं नहीं चाहती मेरे कारण आप लोगों के जीवन में कोई उलझन पैदा हो। मेरी अंजू के जीवन में भी दुख की काली छाया पड़े, मैं ये नहीं चाहूंगी और कहीं काम ढूंढ लूंगी। मेहनत करने वालों को काम की कोई कमी नहीं होती मालकिन। सुषमा जी बोली, तुम और कहीं काम करके हमारे मुंह पर कालिख नहीं पोत सकती। हमारे मान सम्मान का भी ध्यान रख, रखा करो। जमुना बाई, तुम्हें काम छोड़ने के लिए नहीं कहा हमने और ना ही अपनी बेटी से मिलने के लिए कभी मना किया है। कल से मेरा मन अशांत है, इसलिए गुस्से में कह गई। कल लोगों ने मुझे बहुत बातें सुनाई। मेरा भी मन जो बिल्कुल दुख रहा है, मेरा हृदय छलनी हो गया है। हम अपमान का घूंट पीकर आंखों में आंसू लेकर घर वापस आ गए। यह पीड़ा ऐसी पीड़ा है, किसी को ना तो हम दिखा सकते हैं और ना ही कह सकते हैं। जुमना काम छोड़कर जाएगी सुनकर सुषमा घबरा गई थी और उसने अपनी बातों को संभालते हुए कहा था। सुषमा आगे भी कुछ कहने वाली थी, पर उसके कहने से पहले पीछे से शिव ने आकर कहा, मम्मी आप यह सब कैसी बातें कर रही हैं? जमुना आंटी से लोगों का गुस्सा इन दोनों पर क्यों उतार रही हैं? रहा सवाल चिमन अंकल का, तो वो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। आपको जाना ही नहीं चाहिए था शादी में। जब वह हमारे भैया की शादी में नहीं आए तो आपको क्या गरज पड़ी थी उनकी शादी में जाने की? एक चिमनलाल अंकल के यहाँ शादी में नहीं जाएंगे तो उनसे नहीं मिलेंगे, बात नहीं करेंगे तो हम जी नहीं पाएंगे क्या? समाज में ऐसे कई लोग हैं जो चिमन लाल अंकल जैसे हैं, उनसे ना मिलो ना बात करें तो ही अच्छा है। और जो लोग अच्छे हैं उनसे मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं, वहाँ भी जा सकते हैं। समाज केवल नकारात्मक सोच वालों से नहीं बना है, समाज में अच्छी सोच वाले लोग भी हैं। जो भैया की शादी में आए थे सब अच्छे थे। कभी उनके यहाँ से बुलावा आया तो अवश्य जाना। हम दूसरों की बातें अपने दिल में लेकर अपने घर की शांति क्यों भंग करें? हमारा प्रयास यह होना चाहिए कि लोग हमारे घर की बातों में कोई हस्तक्षेप ना करें, कोई टांग ना अड़ाएं।
शिव की बातें सुनकर सुषमा को लगा, मेरा छोटा बेटा भी अब बड़ा हो गया है, काफी समझदार हो गया है। इतनी समझदारी वाली बातें करके आज उसने मेरी आंखें खोल दी। सचमुच उसने अपने घर की बातों से मैं बाहर के लोगों को टांग अड़ाने नहीं दूंगी। सुषमा को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उसने जुमना से कहा, जुमना मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ, तुम नाराज मत होना, ना ही काम छोड़कर जाओ, तुम्हारे बिना हमारा घर नहीं चल सकता। अंजू अपनी माँ को समझाओ, आगे से ऐसी बातें मैं कभी नहीं करूंगी। शिव बेटा, आज तूने मेरी आंखें खोल दी, सचमुच तू बेटा बड़ा हो गया है, समझदार भी हो गया है, मेरी भूल के लिए मुझे क्षमा कर दे बेटा। सुषमा क्षमा मांगती रही। इससे पहले अंजू बोल पड़ी, नहीं नहीं मम्मी जी, आप क्षमा मत मांगिए, आप बड़ी हैं, मैं छोटी हूँ, आपको क्षमा मांगने की आवश्यकता नहीं है। गुस्से में हो जाता है कभी कभी, मैं समझ सकती हूँ लोगों ने आपको कैसी कैसी बातें सुनाई होंगी, ऐसी बातें सुनकर किसी को भी गुस्सा आ सकता है। मैं माँ को समझा दूंगी, आप निश्चिंत रहिए। अंजू के धैर्य पूर्ण बातें सुनकर सुषमा के दिल को तसल्ली मिली। वह बोल पड़ी, अंजू तुम सचमुच बहुत ही बुद्धिमान और धैर्यवान लड़की हो, इतनी छोटी उम्र में इतनी बड़ी बड़ी बातें कर लेती हो। यह सुनकर आश्चर्य होता है। लोगों की बातें सुनकर अपना मन मैला करके अपने घर की शांति मुझे भंग नहीं करनी चाहिए। आगे से बेटा ऐसा कभी नहीं होगा। और उसने एक शांतिपूर्ण जो अपने मन को हल्का किया और बोली, ठीक है। सुषमा अपने कमरे में चली गई। सुषमा के जाने के बाद अंजू अपनी माँ के पास आकर बैठ गई। माँ के आंसू पहुंचकर उसने आ, उसकी जो आंखों में नमी लिए भर्राई आवाज में कहा, माँ मैं जानती हूँ आपको ये सब बातें मेरे लिए सुननी पड़ रही हैं, इसके लिए मेरे मन में बहुत दुख है और अपराध बोध भी है। मैंने गलत कदम उठाया, इसलिए आपको इतनी बातें सुननी पड़ी। मुझे माफ़ कर दो माँ, मैं आपको सुख नहीं दे पाई, एक अच्छी बेटी का कर्तव्य नहीं निभा पाई। आपने मुझे बहुत मेहनत करके कितनी मुश्किल से पाला है, तो मेरा भी यह कर्तव्य बनता है मैं आपको सुख दे सकूं। कहते कहते अंजू रो पड़ी। बेटी की आंखों में आंसू देखकर जमुना बाई और दुखी हो उठी। साड़ी के पल्लू से अपने आंसू पोंछकर बेटी के आंसू पोंछने लगी और उससे कहने लगी, नहीं नहीं अंजू, ऐसा कभी मत सोचना, तुमने गलत कदम उठाया है। जो भी होता वह हर हम इंसानों के हाथ में नहीं होता, ऊपर वाले के हाथ में होता है। शादी का बंधन तो ऊपर से ही बनकर आता है। मैं ठीक हूँ, मेरे लिए चिंता मत करो और दुखी मत हो। कल से मैं तुम्हारी छोटी बहन जो मंजू को साथ लेकर आऊंगी काम पर, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम दोनों माँ बेटी मिलकर सारा काम कर दिया करेंगे। तुम वैसा ही करो जैसे तुम्हारी सासू माँ चाहती हैं। घर में कोई अशांति नहीं होनी चाहिए। जमुना ने बेटी को ढांढस बंधाया।
अंजू बोली, नहीं माँ, मंजू स्कूल जाती है, उसे स्कूल जाने दो। उसकी पढ़ाई में कोई भी विघ्न नहीं आना चाहिए। उसे भी पढ़ने लिखने का पूरा अधिकार है। मैं चाहती हूँ वह खूब पढ़े लिखे, मैं उसकी मदद करूँगी। तुम काम की चिंता मत करो, तुमसे जितना बन पड़े उतना करो, बाकी मैं खुद कर लूँगी। मेरे ख्याल से आगे से मम्मी जी अब कुछ नहीं कहेंगी। अंजू ने अपनी माँ को समझा दिया। अंजू की दिनचर्या पहले जैसी चल रही थी। सुबह सुबह उठकर नहा धोकर पूजा करना, फिर चाय नाश्ते की तैयारी करना, पति और पापा जी के लिए टिफिन बनाना, कॉलेज जाना, कॉलेज से आकर अपनी माँ का हाथ बटाना और फिर सारा कार्य संपन्न करना। इन सभी दिनों दिन कार्यों के बीच में जितना समय मिलता वह अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहती। अंजू की बहन मंजू भी अब नौवीं कक्षा में आ गई थी। उसका भाई नवीन सातवीं कक्षा में आ गया था। एक दिन मंजू अपनी बड़ी बहन अंजू से यह इच्छा जताई कि दीदी, नौवीं कक्षा में आकर मुझे गणित कठिन लग रहा है, तुम अगर थोड़ी सी मदद कर दोगी तो अच्छा होगा, क्या तुम समय निकाल पाओगी? तो अंजू कहने लगी, समय तो मैं निकाल लूँगी, परंतु मम्मी जी से एक बार पूछना पड़ेगा, उनसे पूछकर मैं कल तुम्हें बता दूंगी, वैसे वे मना नहीं करेंगी मुझे लगता है। कॉलेज से आने के बाद अंजू ने सारा काम निपटाया। शाम के वक्त अपनी बहन और भाई को पढ़ाने लगी। मंजू और नवीन बहुत खुश थे कि आजकल दोनों दीदी के पास आकर पढ़ाई करने लगे। अंजू को भी बहुत ही संतुष्टि मिल रही थी कि वह अपने भाई बहन को थोड़ा ही सही कुछ तो मदद कर रही है, वह उनके काम आ रही है। इतनी व्यवस्था के समय पंछी की भांति पंख लगाकर कब उड़ जाता है पता नहीं चलता। समय का चक्र चल रहा था। सुबह से शाम होती और शाम से सुबह होती। समय चक्र के साथ साथ अंजू भी घूम रही थी। इसी व्यवस्था में अंजू बहुत सगुन महसूस कर रही थी। कम से कम उसे बेवजह की बातों में उलझना नहीं पड़ता, या यूं कहें उलझने का समय ही नहीं मिलता था। अंजू की बीए फाइनल परीक्षा की तैयारी जोर शोर से चल रही थी। मन में थोड़ा सा डर है कि आशा अनुरूप परीक्षा फल आएगा या नहीं। फिर कभी वह मन ही मन सोचती, परिश्रम करना मेरा काम है, जो फल होगा देखा जाएगा। परीक्षा के समय अंजू अपनी पढ़ाई में मन लगा सके, इसलिए जमुना ने उससे कह दिया, तुम अपनी पढ़ाई मन लगा कर करो, काम की चिंता मत करो, मैं तुम्हारी बहन मंजू को कुछ दिनों के लिए काम पर ले आऊंगी, हम दोनों माँ बेटी मिलकर पूरा काम संभाल लेंगे, मालकिन को शिकायत का मौका नहीं देंगे। माँ की बात सुनकर अंजू के मन को तसल्ली हुई। उसने अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगा दिया। परीक्षा फल आया तो महेंद्र और अंजू दोनों बहुत खुश थे। अंजू ने बीए की परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की थी। अंजू ने आगे की पढ़ाई करने की इच्छा जाहिर की तो महेंद्र ने तो महेंद्र ने तो कहा, पहले तुम माँ पापा से अनुमति ले लो, उनसे पूछे बगैर अगर कॉलेज जाने की लगोगी तो फिर घर में अशांति फैलेगी और मैं कोई शांति नहीं चाहता। जो भी कार्य हम करेंगे वह शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो तो ज़्यादा अच्छा है।
एक दिन सुबह सुबह चाय देते समय अंजू को दुविधा में पड़े हुए देखकर सुषमा जी ने पूछ लिया, क्या बात है अंजू, आज कुछ उलझन में दिख रही है, मन में कोई बात है जो कहना चाहती हो और कह नहीं पा रही हो? अंजू कहने लगी, जी मम्मी जी, समझ में नहीं आ रहा कैसे कहूँ, डर लग रहा है कहीं आप लोग बुरा ना मान जाएं। अंजू ने डर के कहा। सुषमा जी बोली, माँ के घर जाना है तो हो आओ, जाओ कुछ दिनों के लिए, जमुना को भी अच्छा लगेगा और तुम्हें भी अच्छा लगेगा, सुषमा ने प्यार से कहा। तो अंजू बोली, नहीं मम्मी जी, माँ के घर नहीं जाना, असल में मेरा बीए का परीक्षा फल आ गया है। तो सुषमा जी बोली, कैसा आया परीक्षा फल? तो अंजू कहने लगी, मैं प्रथम श्रेणी में पास हुई हूँ। और शिव का परीक्षा फल कैसा आया? सुषमा जी ने पूछा। तो अंजू कहने लगी, देवर जी का भी अच्छा आया है, थोड़े से के लिए प्रथम श्रेणी में नहीं आ पाए, वे द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण हुए हैं। तो वो कहने लगी, चलो पास तो हो गया, मैं तो सोच रही थी पास होगा भी या नहीं, जाने कब पढ़ाई करता है, जब देखो तब दोस्तों के साथ यहाँ वहाँ घूमने में लगा रहता है। तो अंजू कहने लगी, मम्मी जी आपसे अनुमति चाहिए। सुषमा जी बोली, किस चीज़ की अनुमति चाहिए? कह तो दिया माँ के यहाँ जाना है तो घूम आओ कुछ दिनों के लिए। अंजू कहने लगी, नहीं मम्मी जी, वो आगे की पढ़ाई के लिए अनुमति चाहिए, मुझे एमए करना है। डरते डरते अंजू ने कहा। यह सुनकर सुषमा को अच्छा नहीं लगा। वह मनी मन सोचने लगी, मेरा बेटा बीए पास है और ये एमए करना चाहती है, आगे पढ़ लिख कर क्या करोगी, आके घर में ही तो रहना है। थोड़ी देर चुप रहने के बाद फिर दूसरा मन कहने लगा, सारे कार्य तो अच्छे से संभाल लेती है, सब कुछ संभाल कर अगर पढ़ना चाहती है तो पढ़ सकती है, तो पढ़ने दो। महेंद्र की भी इच्छा है, क्या है कि तुम आगे पढ़ो। कुछ देर सोचने के बाद सुषमा ने पूछा, महेंद्र क्या चाहता है? तो अंजू ने कहा, उन्होंने कहा है पहले आपसे अनुमति ले लूं, फिर वे सोचेंगे इस बारे में। अंजू ने थोड़ी बुद्धिमती दिखाते हुए कहा। सुषमा को लगा कि दोनों बच्चे हमें बहुत सम्मान देते हैं, हमसे पूछे बगैर कोई काम नहीं करते, फिर इनका दिल क्यों दुखाया जाए। थोड़ी देर सोचने के बाद उसने कहा, ठीक है, फिर तुम दोनों की यही इच्छा है तो कर लो एमए। सुषमा से अनुमति पाकर अंजू बहुत खुश हो गई। उसने झुककर अपनी सासू माँ के चरण छुए और आशीर्वाद लिया। महेंद्र भी प्रतीक्षा कर रहा था यह जानने के लिए कि माँ ने क्या कहा। अंजू के आते ही उसने पूछा, क्या कहा माँ ने, मिल गई अनुमति? तुम्हारा चेहरा ही बता रहा है कि अनुमति मिल चुकी है, इसलिए खुश हो रही हो। अंजू बोली, हाँ जी, माँ ने अनुमति दे दी है और बड़ी शांति के साथ। अंजू ने चहकते हुए कहा। महेंद्र बोला, तुम्हारे मन की इच्छा पूरी हो गई, डट जाओ, मैदान जंग में शुरू कर दो अपनी पढ़ाई। महेंद्र ने मजाक करते हुए कहा। अंजू बोली, आप हमेशा मेरा मजाक उड़ाते हैं, जैसे मैं कोई सिपाही हूँ, मैदान जंग में डट जाऊं, मुझे पढ़ाई करनी है या युद्ध करना है? तो महेंद्र कह रहा, अरे एक ही बात है, सिपाही मैदान मैदान जंग में डट जाते हैं और तुम जैसे पढ़ाकू पढ़ने वाले मैदान में डट कर जा डट कर पढ़ाई करते हैं। महेंद्र ने अंजू को फिर छेड़ा। वैसे अंजू, महेंद्र कहने लगा, तुम ज़्यादा पढ़ लिख गई, मेरी तो कोई अहमियत नहीं रह जाएगी फिर, तुम तो मुझे अनपढ़ ही समझने लगोगी, फिर ऐसा तो नहीं है तुम मुझे छोड़कर चली जाओ।
महेंद्र अंजू को छेड़कर मुस्कुरा रहा था। महेंद्र की बातें सुनकर अंजू मायूस हो गई और रुआंसी होकर बोली, आप कैसी बातें कर रहे हैं? ठीक हैं, फिर मैं आगे की पढ़ाई नहीं करूंगी। महेंद्र बोले, अरे रे, मैं तो मजाक कर रहा था, तो मजाक भी नहीं समझती। अंजू बोली, मजाक करिए, पर ऐसा भद्दा मजाक मत करिए जिससे दिल दुखे। अंजू की आंखों में आंसू आ गए। महेंद्र ने अपने दोनों कान पकड़ते हुए माफी मांगी और कहा, ठीक है अंजू, आगे से ऐसा मजाक नहीं करूंगा, चलो मुझे माफ कर दो और यह बताओ तुम कौन से विषय लेकर एमए करना चाहती हो? अंजू बोली, मुझे समाजशास्त्र में बहुत रुचि है। समाज के रीति रिवाज, कायदे कानून, पुराने और नए विचारधारा, संयुक्त परिवार की अच्छाइयाँ बुराइयाँ, यह सब पढ़ने में बड़ा मजा आता है। अंजू ने खुशी खुशी जवाब दिया। महेंद्र बोला, ठीक है, तुम्हारी जैसी इच्छा वैसा करो, मेरा दुकान जाने का समय हो गया है, मैं तैयार होकर दुकान जाता हूँ, एक दो दिन में फार्म लेकर आ जाऊंगा, तुम एक दिन जाकर किताबें लेकर आ जाना और कर दो पढ़ाई शुरू अपनी। महेंद्र ने खुश होकर कहा और धीरे धीरे सपने साकार हो रहे। अपने सपने साकार होते देखकर अंजू का मन एक नई खुशी, नया जोश से सरोबार हो गया। उसने सोचा नहीं था कि इतनी आसानी से उसे अनुमति मिल जाएगी। जब चाहत से अधिक कोई वस्तु मिल जाती है तो उस खुशी को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। अंजू आज निशब्द है, केवल मन ही मन अपने आप से बातें कर रही है। अब की बार उसे अच्छे से पढ़ाई करनी है ताकि और अच्छे नंबर लेकर उत्तीर्ण हो सकूं। मम्मी जी पापा जी का व्यवहार धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा है और उसे इस परिवर्तित करना है मुझे अपने स्वयं के कार्य और योग्यता से। वह गुनगुनाते हुए दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा लेकर रसोई घर की ओर चली गई, सबके लिए नाश्ता तैयार करने के लिए। अंजू कॉलेज जाने लगी। उसकी दिनचर्या वही पहले जैसी, सुबह उठना, सारा काम करना, फिर कॉलेज जाना। अब तो वह एमए की पढ़ाई के लिए, इसलिए उस पर दबाव भी ज़्यादा था। उसने मन में ठान लिया, मुझे और अधिक मेहनत करके अच्छा परिणाम लाना होगा ताकि सबको खुशी दे सकूं। विशेषकर उनको खुशी देना चाहती थी जिनके कारण मैं यह शिक्षा ग्रहण कर पा रही हूँ, जिन्होंने इस कार्य को करने में के लिए परिवार के लोगों और समाज से बगावत की है। उनका शीश तो मुझे ऊंचा रखना ही होगा, चाहे मुझे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़ी। व्यवस्था के समय का चक्र जैसे और भी तीव्रता से घूमने लगता है। समय का क्या, वह तो अपने समय अनुसार ही चलता है, परंतु व्यस्त रहने वाले लोगों को यह प्रतीत होने लगता है कि समय का चक्र तेजी से घूम रहा है। अंजू को भी ऐसे ही लग रहा था और देखते ही देखते एमए का प्रीवियस का रिजल्ट आ गया। मन के मुताबिक नहीं आया जितनी अंजू को उम्मीद थी। वह मायूस होकर चुपचाप बैठ गई। अब कैसे सबको परिणाम बताएगी, यह सोचकर वह परेशान थी। अंजू को थोड़ा उदास देखकर महेंद्र ने हिम्मत बांधते हुए कहा, कोई बात नहीं, एमए फाइनल में और मेहनत करना। तुम्हारा यह उदास चेहरा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता अंजू, हंसो मुस्कुराओ। प्रत्येक निराशा और बुरे समय में अपने पति का साथ पाकर अंजू स्वयं को सौभाग्यशाली समझती। अब इस बार भी पति का प्यार पाकर उसने मन ही मन ईश्वर को धन्यवाद किया कि हे प्रभु, तुम्हें शत शत प्रणाम, तुमने मेरे भाग्य को इतने अच्छे से रचा है और इतने अच्छे पति का साथ दिया है। एमए का फाइनल परीक्षा का पेपर आज अंतिम पेपर था और अंतिम पेपर देकर अंजू जब घर आ रही थी तो उसका सिर घूम रहा था, तबीयत कुछ अजीब हो रही थी। वह घर आकर सीधा अपने कमरे में गई और लेट गई। थोड़ी देर बाद जब सुषमा ने अंजू को नहीं देखा तो दरवाजे के पास जाकर आवाज लगाई, अंजू कहाँ हो तुम? कॉलेज से आ गई क्या? पेपर कैसा हुआ? सासू माँ की आवाज़ सुनकर अंजू उठकर बैठ गई और बोली, मम्मी जी मैं यहाँ लेटी हुई हूँ, तबीयत जरा ठीक नहीं लग रही है, कोई काम है तो बताइए। तो सुषमा जी बोली, काम क्या है, थोड़ी चाय पीनी थी, तुमने खाना नहीं खाया कॉलेज से आकर और तबीयत को क्या हो गया है? सुषमा चिंता जताते हुए कहने लगी। तो अंजू ने जवाब दिया, ज़्यादा कुछ नहीं मम्मी जी, सिर घूम रहा और उल्टी उल्टी सी लग रही है। अंजू की बातें सुनकर सुषमा के चेहरे पर एक मीठी सी मुस्कान खिल गई। खुश होते हुए उसने कहा, कोई बात नहीं, ऐसे समय में ऐसा होता है, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। हर औरत को ऐसे समय का सामना करना पड़ता है। महेंद्र घर में आएगा तो उसको लेकर डॉक्टर के पास जाना, जांच करके डॉक्टर स्वयं बता देगा कि क्या हुआ है। अंजू को कुछ समझ नहीं आया कि मम्मी जी क्या कह रही हैं, ऐसे समय में ऐसा होता है, क्या अर्थ है इसका? जरा सी बात के लिए डॉक्टर के पास क्यों जाना? वह बिस्तर से उठकर बैठ गई और पूछा, मैं चाय बना देती हूँ मम्मी जी, आप बैठ जाइए। सुषमा जी बोली, नहीं नहीं, चाय मैं बना लूंगी, तुम खाना खा लो और फिर आराम करो। अंजू को समझ नहीं आ रहा कि सासू माँ आज इतनी खुश क्यों है, उस पर इतनी कृपा दृष्टि क्यों है। उसने कहा, नहीं मम्मी जी, खाना खाने का मन नहीं हो रहा है, जी मिचला रहा है, चाय बना लेती हूँ, थोड़ी सी मैं भी पी लूंगी। सुषमा जी बोली, ठीक है, चाय बना लो। और दोनों ने थोड़ी सी चाय पी। शाम को महेंद्र जब आया तो अंजू को डॉक्टर के पास लेकर गया। डॉक्टर की बात सुनकर महेंद्र का मन खुशी से झूम उठा। वह पापा जो बनने वाला था। यह दिन सारे पिताओं के लिए बहुत ही खुशी और उमंग भरा होता है। वह अपनी खुशी समेट नहीं पा रहा था। उसने अंजू का हाथ कसकर पकड़ते हुए कहा, बधाई हो अंजू, हमारे घर नया मेहमान आने वाला है, हम माता पिता बनने वाले हैं। और उसने अंजू का हाथ चूम लिया। अंजू भी बहुत खुश थी। माँ बनने का यह कैसा एहसास है, वह समझ नहीं पा रही थी क्यों आज इतना मन अधीर हो रहा है, हृदय की धड़कन तेज हो रही है। मन में एक खुशी, एक डर सम्माहित होकर एक ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई जिसे वह किसी से बांट भी नहीं पा रही, अपने पति महेंद्र से भी नहीं। इसकी आनंदभूति तो शादी के समय भी नहीं हुई थी। उसने महेंद्र से केवल इतना कहा, आप मेरा हाथ छोड़ना नहीं, मुझे घबराहट हो रही है।
डॉक्टर के यहाँ से आने पर जैसे ही घर में प्रवेश किया, महेंद्र अपने माँ पापा को इधर उधर ढूँढने लगा। यह खुशी का समाचार वह जल्दी से जल्दी अपने माता पिता को देना चाहता था। वह आवाज़ लगाने लगा, माँ, पापा, कहाँ हैं आप? महेंद्र की आवाज़ कानों में पड़ते ही सुषमा के कान खड़े हो गए। थोड़ी देर के लिए तो वह घबरा गई और सोचने लगी, पता नहीं डॉक्टर के पास से क्या समाचार लेकर आया है महेंद्र। वह घबरा कर जो कमरे से बाहर आई और कहा, हम इधर हैं बेटा, क्या बात है? अच्छी खबर लेकर आया है ना? क्या कहा डॉक्टर ने? महेंद्र ने कहा, पापा, कहाँ है माँ? महेंद्र ने तो उसकी माँ कहने लगी, महेंद्र, और सब्र नहीं करते बन रहा मेरे से। और उसके पापा बोले, मैं इधर हूँ कमरे में, क्या खबर लेकर आया, जल्दी से बता दे, हमें भी जानने की बड़ी उत्सुकता हो रही है और चिंता भी हो रही है। सेठ जी कहने लगे, सब ठीक तो है ना महेंद्र? तो महेंद्र कहने लगा, हाँ पापा, हाँ माँ, सब ठीक है, आप दोनों दादा दादी बनने वाले हैं। अंजू ने जब कहा था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, सुषमा जी कहने लगी, वो कह रही थी मेरा जी मिचला रहा है, मैं तो बेटा जब ही समझ गई थी, पर आश्वस्त हो गई हूँ अब और होना चाहती थी, इसलिए तुम्हें डॉक्टर के यहाँ भेजा। सब कुछ ठीक है ना? ईश्वर ने तूने मेरी प्रार्थना सुन ली भगवान, मैं तो तरस रही थी एक पोते का मुंह देखने के लिए। अंजू कहाँ है? उसे कहो कि वह आराम करे, अब ज़्यादा कोई भी काम करने की जरूरत नहीं है। खुशी से सुषमा का चेहरा चमक उठा। सारी खुशी क्या तुम ही बटोर लोगी? सेठ जी कहने लगे, मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ोगी, मैं भी तो दादा बनने वाला हूँ। खुशी की चमक सेठ भगवान दास की आंखों में भी साफ दिखाई दे रही थी। सुषमा बोली, हाँ हाँ, मनाओ खुशी, नाचो गाओ, किसने रोका है आपको? खुशी से सुषमा ने भगवान दास को छेड़ दिया। अंजू, सुषमा जी कहने लगी, अंजू कहाँ हो बेटी, आराम कर रही हो? कहते कहते अंजू कमरे में, अंजू के कमरे में सुषमा जी आई। सासू माँ के मुंह से बेटी शब्द सुनकर अंजू चकित रह गई। इतने सालों बाद आज पहली बार बेटी शब्द जैसे उसके कानों में मधुरता घोल गया। सासू माँ को देखकर उसे थोड़ी शर्म आ रही थी। उसने नजरें नीची करके कहा, मम्मी जी मैं यहाँ हूँ, डॉक्टर ने कहा है सब ठीक है। सुषमा अंजू के पास आकर उसके सिर पर हाथ फेर कर उसकी बलैयां ली और आशीर्वाद दिया, जुग जुग जियो और स्वस्थ रहो और एक स्वस्थ और सुंदर बच्चे को जन्म दो। अपने सिर पर मम्मी जी के हाथ का स्पर्श पाकर अंजू भाव विभोर हो गई। उसकी आंखों के में जो आंसू की बूंदें तैरने लगी। वह सुषमा के चरण छूने के लिए झुकने लगी तो सुषमा ने उसे बाहों में पकड़कर उठाया और अपने गले लगा लिया। सुषमा के गले लगकर अंजू सिसकने लगी। आज जैसे मन का सारा गुबार निकल जाना चाहता था। मन में गिले सिकवे की जो बर्फ जमी हुई थी वह ममता की जो गर्माहट से पिघल कर निकल जाना चाहती थी। तो सुषमा जी बोले, अरे नहीं नहीं बेटा, यह समय रोने का नहीं है, यह समय खुश रहने का है। तुम खुश रहोगी तो बच्चा आएगा, वह भी खुश मिजाज होगा, इसलिए हमेशा खुश रहना। सुषमा ने खुशी खुशी अंजू को समझाते हुए कहा।
जमुना बाई को जब यह बात पता चला कि वह नानी बनने वाली है तो उसका भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। पहली बार नानी बनने का एहसास इतना आनंददायक होगा, वह मन में एक सुखद गुदगुदी सी दे रहा था। यह बात जमुना बाई को बड़ी अच्छी लग रही थी। आजकल वह अंजू को ज्यादा काम करने नहीं देती थी, अपने साथ छोटी बेटी मंजू को ले आती थी। दोनों माँ बेटी मिलकर सारा काम संभालने लगी। एक कुंवारी कन्या से विवाहिता बनना और फिर माँ बनने का तक का सफर, जीवन में कितने ही जो संघर्षों के बाद अंजू ने कभी सुख तो कभी दुख के संपूर्ण अनुभव किए था और आज वह एक संपूर्ण नारी बनने जा रही थी, जो नारी के लिए अति महत्वपूर्ण समय होता है। वैसे संपूर्ण तो कुछ भी नहीं होता, सदैव कुछ ना कुछ शेष रह जाता है, परंतु एक नारी जब माँ बनती है तो उसे एक नारी होने और संपूर्ण नारी होने का गौरव प्राप्त होता है। आज अंजू उसी गौरवपूर्ण संपूर्ण नारी तत्व को जी रही थी। अंजू को बेटा हुआ और पूरा घर खुशी से महक उठा। महेंद्र के पिता होने की खुशी, शिव को चाचा होने की खुशी, भगवान दास को और सुषमा जी को दादा दादी होने की खुशी, जमुना बाई को नानी होने की खुशी, अंजू की बहन मंजू को मौसी होने की खुशी और उसके भाई को मामा होने की खुशी, चारों ओर खुशियां ही खुशियां बिखरी हुई थी। अंजू की आप भगत में सारे लोग लगे हुए थे। दादी को तो जैसे अपनी सुध बुद्धि नहीं थी। अंजू को क्या खाना है, पोते मुन्ना को कब नहलाना है, उसे कब कब दूध पिलाना है, कब उसे जन्म घुट्टी देनी है, सारी बातों को लेकर सुषमा इतनी उत्साहित है कि इतनी उसे अपने खाने पीने का भी ध्यान नहीं रहता। और सेठ भगवान दास जी मजाक करते हैं, सुषमा जी तुम तो दादी बनकर इतनी व्यस्त हो गई हो और इतनी खुश हो कि अपने खाने पीने का ध्यान ही नहीं रहता। नहीं तो नहीं है, परंतु मेरा तो कोई ध्यान ही नहीं रखती है आजकल, मेरा तो ध्यान रखा कर। सुषमा जी कहती हैं, चुप रहिए जी, आप कोई बच्चे नहीं हैं, अपना ध्यान स्वयं रख सकते हो। इस वक्त मैं बहुत व्यस्त हूँ, इसमें कोई संदेह नहीं है। मैं अपने पोते का पूरा ध्यान रख लूँ, उसके बाद फुर्सत मिलेगी तो आपका भी ध्यान रख लूँगी। सुषमा ने कहा। कम पढ़ने वाली थी, उसने भी मजाक करते हुए कह दिया। इसी बीच एमए फाइनल का रिजल्ट आया। सब लोग बहुत खुश थे क्योंकि अंजू ने कॉलेज में टॉप किया था। सबकी नज़र में अंजू की इज्जत बढ़ गई। भगवान दास और सुषमा के मन में धीरे धीरे अंजू के प्रति सद्भावना बढ़ने लगी। उनके मन में अंजू के प्रति जो विचार थे वह एक धुंध जो जमी हुई थी कि नीच जाति की गरीब घर की है, वह पोता आ जाने और अंजू के परीक्षा फलों के कारण जो धीमी पड़ने लगी थी, छट गई थी। देखते ही देखते अंजू का बेटा भास्कर दो साल का हो गया। यह दो साल कहाँ पलक झपकते निकल गए, अंजू को पता ही नहीं चला। बेटे भास्कर की देखभाल तथा उसके साथ बच्चा बनकर बचपन को जीना कितना सुखद होता है, यह बात कोई भी माँ केवल वही समझ सकती है जो माँ है।
इस भावना को शब्दों के द्वारा बताया नहीं जा सकता। बेटे भास्कर के आ जाने से अंजू का जैसे तैसे पढ़ाई से कोई नाता ही नहीं रह गया था। वह सोचकर भी कभी कोई किताब नहीं पकड़ पाई, केवल सोच कर रह गई, आज कोई किताब पढ़ने बैठूं बस। पर उसके मन की प्यास कहाँ बुझी? दबी हुई इच्छा फिर जागृत हो गई। एक दिन उसने महेंद्र से धीरे से कहा, आपसे एक बात करनी है। महेंद्र ने कहा, क्या बात करनी है? अंजू कहने लगी, बुरा तो नहीं मानोगे? महेंद्र कहने लगा, जाने बात जाने बिना कैसे बता दूं, बुरा मानूंगा या अच्छा मानूंगा, बात तो बताओ क्या बात है। अंजू ने थोड़ा झिझकते और डरते हुए कहा, सोच रही हूँ मैं समाजशास्त्र में पीएचडी कर लूँ, आपको कोई ऐतराज तो नहीं है? महेंद्र कहने लगा, पर तुम भास्कर को लेकर पीएचडी की पढ़ाई कैसे कर पाओगी? पीएचडी की पढ़ाई कोई मामूली बात नहीं है। और हाँ, बस हाँ कर दीजिए। अंजू कहने लगी, आप बस हाँ कर दीजिए, बाकी मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं संभाल लूँगी सब कुछ। और फिर माँ और मंजू भी तो मुझे सहायता करने के लिए हैं, मैं कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगी। और मेरा आपसे यह वादा रहा, आपको अपनी मंजू पर भरोसा है ना? अंजू की प्यार भरी बातें सुनकर महेंद्र ने कहा कि ठीक है, उसने हाँ भर दी। उसके बाद उसने कहा कि इसके लिए एक बार माता और माँ और पिताजी से जो तुम्हें अनुमति लेनी पड़ेगी, उनकी बिना अनुमति के कोई कदम उठाएंगे तो फिर घर की शांति भंग होगी, वे अपने आप को अपमानित महसूस करेंगे। महेंद्र को चिंता में देखकर अंजू ने माहौल को हल्का करते हुए कहा, मम्मी जी पापा जी को मैं मना लूंगी, आप चिंता मत करिए, जैसे पहले मान गए थे वो अब भी मान जाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। महेंद्र बोला, ठीक है फिर, मुझे कोई ऐतराज नहीं है, मुझे तो बल्कि गर्व महसूस होगा कि मेरी पत्नी इतनी पढ़ी लिखी है, बाकी मोर्चा तुम संभालो। महेंद्र ने जो अंजू के प्रति विश्वास जताते हुए कहा, तुम जो अनुमति ले लो और अपनी पढ़ाई पूरी करो। एक दिन नाश्ते की टेबल पर सब लोग बैठे हुए थे, खुशनुमा माहौल था। यह देखकर अंजू ने बात छेड़ने का निर्णय ले लिया। मन में डर था, फिर भी हिम्मत करके उसने कहा, मम्मी जी पापा जी, आप लोगों से मुझे कुछ बात करनी है। वो कहने लगे, कौन सी बात करनी है, अभी सब लोग बात ही तो कर रहे हैं, तुम्हें कौन सी अलग बात करनी है? सुषमा ने कहा और झट से हंस पड़ी। तो मंजू कहने लगी, दरअसल मम्मी जी, जब एमए का रिजल्ट आया था तब मेरे एक दो प्रोफेसर ने मुझसे कहा था, अंजू तुम्हारा इतना अच्छा रिजल्ट आया है, तुम आगे की पढ़ाई मत छोड़ना, तुम्हारा भविष्य बहुत उज्जवल है। आगे की पढ़ाई? सुषमा जी कहने लगी, अपनी पढ़ाई तो तूने पूरी कर ली, अब आगे की कौन सी पढ़ाई करनी है? और भी कोई पढ़ाई होती है क्या? और प्रोफेसर लोग क्या कहेंगे? और वो हमें वही सब करना है, यह तो कोई ज़रूरी नहीं। सुषमा ने चिढ़ते हुए अंजू से कहा, आगे और भी पढ़ाई है ना मम्मी जी, पीएचडी की पढ़ाई। मैं समाजशास्त्र लेकर पीएचडी करना चाहती हूँ मम्मी जी, और उसमें मुझे स्कॉलरशिप भी मिलने की उम्मीद है। मेरे प्रोफेसर्स ने यही कहा था, बेटा हमारा तो केवल बीए पास है और तुम फिर भी एमए कर लिया। हमने कुछ नहीं कहा क्योंकि तुमने पढ़ने की इच्छा की थी और तुमने सब संभाल लिया था अच्छे से। हमारे घर में इतनी पढ़ाई किसी ने नहीं की है बेटा, हम लोग व्यवसाय वाले लोग हैं, हमारे यहाँ इतनी पढ़ाई नहीं होती है, सब लोग व्यवसाय में ही ध्यान देते हैं। बीए तक पढ़ाई कर ली बहुत है, फिर लोग कहेंगे बेटा तो कम पढ़ा लिखा और देखो बहू इतनी पढ़ी लिखी। वैसे भी हम सब लोग हमारे बारे में लोग उल्टी सीधी बातें करते ही रहते हैं, हमारा मजाक उड़ाते हैं। बहू तुम क्या ये चाहती हो कि हम समाज में मुंह दिखाने के लायक ही ना रहें? सुषमा जी जो यह सुनकर गुस्से से तमतमा रही थी और बोले जा रही थी। महेंद्र भी वहीं पर बैठी सारी बातें सुन रहा था। उसको मम्मी की कुछ बातें ठीक लगी और कुछ नहीं लगी, इसलिए उसने धीरे से कहा, माँ पढ़ने लिखने से किसी की इज्जत नहीं चली जाती। हमारी इज्जत इतनी सस्ती नहीं है कि बात बात पर चली जाए। रहा सवाल लोगों का, तो अंजू इतना अच्छा कर रही है कि लोगों को परेशानी है, और जब शादी हुई थी तब भी परेशानी थी। लोगों की चिंता करके हम अच्छे से जीना छोड़ दें क्या? अंजू को पढ़ने की इच्छा है तो पढ़ने दीजिए, उसने हमसे वादा किया है वह सब कुछ संभाल लेगी, और क्या चाहिए हमें। तभी वह कहने लगे, तू चुप कर, तूने इतना सिर चढ़ाया है इसको, वरना इसका इतनी मजाल कि वो हमसे इतनी बातें करे। पीएचडी कर लेगी तो फिर कहेगी मैं नौकरी करूंगी। हमारे खानदान में कोई बहू नौकरी करती है क्या? कान खोल कर सुन ले अंजू। गुस्से से सुषमा जी का चेहरा लाल हो गया। पीएचडी करेगी तो घर में नहीं बैठी रहेगी मम्मी, जो वह कहने लगा। नौकरी करेगी, और मैं भी चाहता हूँ कि अंजू नौकरी करे। पहले हमारे खानदान में क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसे हम आज के ज़माने के लोगों पर थोप नहीं सकते। ज़माना बदल रहा है मम्मी, और हम सबको बदलना पड़ेगा। मैं तो चाहता हूँ मेरे यहाँ से कोई नौकरी करे, चाहे वह शिव हो चाहे अंजू। बाकी सब कुछ कैसे संभालना है यह अंजू की जिम्मेदारी है। मुझे पूरा विश्वास है अंजू संभाल लेगी, और सहायता करने के लिए उसकी माँ और बहन तैयार हैं। सेठ भगवान दास जो अब तक सबकी बातें सुन रहे थे, महेंद्र की बातें सुनकर उसने कहा, तुम्हारी मम्मी ठीक कह रही है महेंद्र, इतना पढ़ लिख कर क्या करेगी? हमारे खानदान में बहुएं नौकरी नहीं करती, और नौकरी की ज़रूरत भी क्या है? हमारा व्यवसाय इतना अच्छा तो चल रहा है, बहू की कमाई हमें नहीं खानी।
मुझे जो कहना था मैंने कह दिया, अब समय हो गया है, मैं दुकान जा रहा हूँ। महेंद्र, तुझे चलना है कि नहीं? सेठ भगवान दास के बाद सुषमा भी उठकर चली गई। अंजू की आंखों में आंसू देखकर महेंद्र को अच्छा नहीं लगा तो उसने अंजू को समझाते हुए कहा, थोड़ा सा धैर्य रखो अंजू, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। मम्मी पापा तो हमेशा ऐसा ही गुस्सा करते हैं, फिर बाद में मान भी जाते हैं। मन मैला ना करो, मुझे भी अभी दुकान की ओर जाना है, कहकर महेंद्र ने अंजू से विदा ली। महेंद्र के जाते ही अंजू एकटक देखने लगी और सोचने लगी, भगवान ने मुझे इतना अच्छा पति दिया है, मेरे भाग्य में इतना सुख लिखा है। ठीक है, सदैव सबके मन की इच्छा सारी थोड़ी पूरी होती है, देखते हैं समय कैसा रंग दिखाता है। और वह एक लंबी सांस छोड़कर स्वयं को हल्का महसूस करने लगी। दोपहर का भोजन करने और सारा काम निपटाने के बाद अंजू अपने बेटे को लेकर अपने कमरे की ओर जाने लगी तो सासू माँ की कमरे से कराहने की आवाज़ आई। वो ठिठक कर रुक गई। दरवाजे के पास जाकर धीरे से पूछा, मम्मी जी क्या हो गया, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? अंदर से आवाज़ नहीं आई तो अंजू को चिंता होने लगी। उसने धीरे से दरवाज़ा खोला तो देखा खून से पूरा बिस्तर लाल हो गया। सासू माँ अब बेहोशी की अवस्था में पड़ी हुई थी। उसके मुख से एकदम चीख निकल गई, मम्मी जी मम्मी जी, ये आपको क्या हो गया, आप ठीक है ना? वह जोर से चिल्लाकर अपनी माँ को आवाज़ दिए देने लगी, माँ जल्दी इधर आओ, मम्मी जी को कुछ हो गया है। जमुना बाई रसोई घर में कोई काम कर रही थी। वह दौड़कर आई तो सुषमा को ऐसी अवस्था में देखकर घबरा गई। उसने घबरा कर कहा, अंजू दामाद जी को फोन लगा दे जल्दी से। माँ, अंजू कहने लगी, आप भास्कर को लेकर उधर जाओ, मैं उनको फ़ोन लगाती हूँ, भास्कर यह सब देखेगा तो डर जाएगा। अंजू रुआंसी होकर बोली। घबराहट के मारे अंजू को कुछ समझ नहीं आ रहा था। दौड़कर अपना फ़ोन उठाया और महेंद्र को फ़ोन लगाया और बोली कि मैं अंजू बोल रही हूँ, आप जल्दी से घर आ जाइए, मम्मी जी की तबीयत बहुत ख़राब है, मुझे बहुत डर लग रहा है, देर मत करना, जल्दी से आ जाना, उनको डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा। घबराहट के मारे अंजू रो पड़ी। महेंद्र बोला, हाँ दुकान बंद करके हम दोनों ही आ रहे हैं, थोड़ा सा समय तो लगेगा, तब तक तुम और माँ को संभाल लेना। अंजू महेंद्र की आवाज़ में भी घबराहट थी। सुषमा को शहर के एक प्रसिद्ध गायनोलॉजिस्ट के पास ले गए। चेकअप के बाद डॉक्टर ने कहा कि कई बार मेनोपॉज के समय ऐसी घटनाएं होती हैं, बहुत ज़्यादा खून बह जाने से शरीर में खून की कमी हो गई है, अस्पताल में भर्ती करना पड़ेगा, खून देना पड़ेगा, बच्चादानी निकालने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि बच्चादानी निकाले बिना खून बहना बंद होना संभव नहीं होता है।
जो भी हो, जो महेंद्र और सेठ जी कहने लगे, आप भर्ती कर लीजिए और आगे का चेकअप करके हमें फाइनल सब कुछ बता दीजिए। सुषमा को अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया। डॉक्टर ने फाइनल चेकअप करके बता दिया कि बच्चा दानी निकालना बहुत ज़रूरी है, वरना खून रोकना मुश्किल हो जाएगा। सुषमा के खून का ग्रुप ओ नेगेटिव था। ऐसा ब्लड ग्रुप मिलना थोड़ा मुश्किल था और अस्पताल में अभी ओ नेगेटिव खून मिल मौजूद नहीं था। आपके परिवार में डॉक्टर ने पूछा, किसी का ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव तो होगा ही, खासकर बच्चों का। डॉक्टर ने कहा तो महेंद्र घबराहट के मारे भूल गया कि उसका ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव ही है। डॉक्टर के कहने पर उसे याद आया तो उसने फ़ौरन डॉक्टर से कहा, हाँ डॉक्टर साहब, मेरा ब्लड ग्रुप जो ओ नेगेटिव है, माँ को जितना खून चाहिए मैं दे दूंगा, मेरी माँ की तबीयत बिगड़नी नहीं चाहिए, डॉक्टर साहब आप मेरा खून ले सकते हैं। सुषमा के अचानक से जो उसे ऑपरेशन थिएटर में भर्ती कर दिया गया और ऑपरेशन के लिए तैयार करके ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। गर्भ में बेटे का शरीर धीरे धीरे माँ के रक्त से विकसित होता है। आज बेटे के रक्त में माँ का जीवन दान दिया है। यही तो प्रकृति का शाश्वत नियम है। मानवीय धर्म भी यही है। इस धर्म को हर मनुष्य को अपने सच्चे हृदय से निभाना चाहिए। ऑपरेशन सफलतापूर्वक संपन्न होने की खबर जब डॉक्टर ने सुनाई तो खुशी के मारे सब लोग उछल पड़े। पूरे परिवार में खुशी की लहर दौड़ गई। मुरझाए हुए चेहरे पर एक रौनक लौट आई। महेंद्र और सेठ भगवान दास ने मिलकर यह फैसला किया कि एक दिन भर दोनों में से कोई एक दुकान खोलेगा और दूसरा सुषमा की देखभाल के लिए अस्पताल में ठहरेगा। शिव एक दो महीने के लिए अपने मामा के घर गया हुआ था। उसे खबर नहीं दी गई क्योंकि खबर पाकर वह घबरा जाएगा। दिन भर महेंद्र या भगवान दास सुषमा की देखरेख में अस्पताल में ठहरते। तब अंजू घर आकर घर का सारा कार्य संभालती और बेटे की देखभाल की जिम्मेदारी उठाती। अंजू की माँ जुमना और उसकी बहन मंजू हर वक्त उसके साथ खड़ी मिलती। रात को अस्पताल में ठहरने की बात आई तो अंजू ने शहर महेंद्र से कह दिया कि मम्मी जी के पास रात को मैं रुकूंगी क्योंकि उनके पास रात को किसी स्त्री का होना बहुत ज़रूरी है। आप रात को भास्कर को संभाल लेना। मौका देखकर जमुना बाई ने भगवान दास से कहा, मालिक आप बुरा ना माने तो एक बात कहना चाहती हूँ। सेठ भगवान दास ने कहा, क्या बात है कहो, क्योंकि भगवान दास की बातों में नरमी थी। भगवान दास की बातों में नरमी को भांपते हुए जमुना बाई ने थोड़ा हिम्मत करके कहा कि रात को अंजू के साथ मालकिन के पास अस्पताल में रहना चाहती हूँ। अंजू अभी इतनी समझदार नहीं है, कहीं कुछ परेशानी हो गई तो रात को किसको बुलाएगी। दोनों मिलकर रहेंगे तो माँ बेटी सब कुछ संभाल लेंगे। भगवान दास को जुमना की बात सुनकर अच्छा लगा कि ऐसे वक्त में जुमना हमारे साथ खड़ी है। उसने खुशी जाहिर करते हुए कहा, यह तो बहुत अच्छी बात है, इस बुरे वक्त में तुम हमारे साथ खड़ी हो और इतनी समझदारी दिखा रही हो, हमें बहुत अच्छा लगा। तुम अंजू के साथ चली जाना घर पर, और घर का काम कौन संभालेगा लेकिन? तो वह कहने लगी, जमुना बाई उसकी चिंता मत करिए, मैं घर का घर आकर सारा काम संभाल लूँगी। जुमना ने खुश होते हुए कहा।
तुम्हारा अपना घर भी तो है जमुना बाई, वह घर कौन देखेगा, दो बच्चे हैं। तो जमुना बाई बोली, मेरे बच्चे अब बड़े हो गए हैं, दोनों मिलकर रह लेंगे अच्छे से, और मंजू है ना, जमुना ने कहा, बड़ी समझदार है वो। जमुना की समझदारी भरी बातें सुनकर भगवान दास सोचने के लिए मजबूर हो गया। माँ बेटी ने मिलकर हमारे घर को संभाल रखा है, इनके बिना हमारे घर चल नहीं सकता। अब जब हम पर मुसीबत पड़ी है तब भी दोनों माँ बेटी कंधे से कंधा मिलाकर हमारे साथ खड़ी हैं। ऐसे लोगों को हमने कितना अपमानित किया, कितना तिरस्कृत किया। इन्होंने दिखा दिया कि एक रिश्ते को किस तरह से निभाया जाता है। हमारे अपने तो कहने के लिए अपने हैं, किसी ने आकर अभी तक झांका भी नहीं। जमुना बाई सुबह सुबह अस्पताल से घर आ जाती, फिर नहा धोकर अंजू के ससुराल चली जाती, सबके लिए चाय नाश्ता बना देती। अस्पताल में सुषमा के लिए भी चाय नाश्ता तैयार कर देती और फिर अस्पताल चली जाती। और सुषमा को बेड पर ही जो उन्हें उसके शरीर को साफ करना पड़ता था और कपड़े बदलना, सारा कार्य अंजू और जमुना बाई ने बखूबी संभाल लिया था। इस तरह से सबने सुषमा को की देखभाल में कहीं भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी। सुषमा की अस्पताल से पंद्रह दिन के बाद छुट्टी हुई। उसकी तबीयत में काफ़ी सुधार हो गई थी। अब वह चल फिर लेती थी। घर आने के बाद भी सुषमा की सेवा में किसी ने कोई कमी नहीं रखी। वह पूरी तरह स्वस्थ हो गई। अंजू, जमुना बाई और उसकी बेटी मंजू की सेवा भावना को देखकर सुषमा के मन में जमी असंतोष की बर्फ सेवा की जो आभा पड़ने से पिघलने लगी। उसके मन के किसी कोने में कहीं ना कहीं एक अपराध बोध की भावना अपनी गहरी पैठ बनाए हुए थी, क्योंकि उसने अब तक के सबके साथ बुरा व्यवहार किया था। उसके बावजूद भी सबने मिलकर पिछली बातें भुलाकर तन मन लगाकर सुषमा की सेवा करने में कोई कमी नहीं छोड़ी। ऐसा तो कोई बड़ा दिलवाला ही कर सकता है। सुषमा की बीमारी की खबर सुनकर एक दिन अचानक भगवान दास का छोटा भाई शिवदास शिवचरण और उसकी पत्नी कामनी आई। भगवान दास और महेंद्र दुकान जा चुके थे। सुषमा ड्राइंग रूम में बैठी थी, तभी उन दोनों का आगमन हुआ। उनको देखकर सुषमा को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि दोनों शादी में नहीं आए थे और अभी भी आने से पहले उन लोगों ने कोई खबर नहीं की थी। उसने अंजू को बुलाकर कहा, अंजू देखो कौन आए हैं। सुषमा की आवाज़ सुनकर अंजू अपना काम छोड़कर दौड़ी चली आई और कहा, मम्मी जी किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है? तो सुषमा जी बोली, नहीं, देखो ये कौन लोग हैं, इनसे मिलो, तुम्हारे चाचा ससुर और सास हैं। इन लोग ये लोग जो बरेली में रहते हैं, मेरी तबीयत की खबर सुनकर आए हैं। सुषमा की बात सुनकर अंजू दोनों के चरण छूने के लिए झुकी तो दोनों दो कदम पीछे हट गए और कहा, नहीं नहीं, हमें तुमसे चरण नहीं छुआने हैं। अंजू को यह बात तीर के जैसी चुभी, उसकी आंखों में आंसू तैर गए।
अपने देवर देवरानी का यह व्यवहार सुषमा जी को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। अंजू की आंखों में आंसू देखकर उसे और बुरा लगा, उससे रहा नहीं गया तो उसने कह दिया, देवर जी और कामनी, आप लोग अंजू के साथ इस तरह का व्यवहार नहीं कर सकते। अंजू हमारे घर की बहू है और बहू से ज़्यादा बढ़कर वो मेरी बेटी के समान है। मैं भाग्यशाली हूँ जो मुझे ऐसी बहू मिली है। पहले मैं गलत थी जो जात पात ऊंच नीच अमीर गरीब के फेर में पड़ गई। अब की बार बीमारी के बाद भगवान ने मेरी आंखें खोल दी हैं। इस लड़की ने इतनी सेवा की है जिसका मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। इसकी माँ और छोटी बहन ने भी पूरे तन मन से मेरी सेवा की है और मेरे घर को संभाल रखा है। आगे से मैं अपनी बहू का कोई भी अपमान कभी सहन नहीं करूँगी। आप लोगों को यहाँ रहना है तो अच्छे से रहिए, वरना मुझे कोई आपत्ति नहीं है अगर आप लोग चले जाएंगे तो। तभी अंजू ने बड़ी विनम्रता से कहा, रहने दीजिए मम्मी जी, इन लोगों को छोड़िए, ये बड़े हैं और कोई बात नहीं, इन्होंने ऐसे कहा है तो मुझे कोई बुरा नहीं लगा। तब वो कहने लगी, देखा आप लोगों ने इसकी विनम्रता और इसका ज्ञान, इतना कुछ कहने के बावजूद भी उसने आप लोगों को क्षमा कर दिया है और कुछ नहीं कहा। सुषमा ने थोड़ा अपनी देवरानी को सुनाया, इनके लिए खाने पीने की व्यवस्था करो अंजू, बहुत दूर से आए, थक गए होंगे, खाकर आराम कर लेंगे। तो अंजू बोली, जी मम्मी जी, मैं इनके लिए खाना तैयार करती हूँ। चाचा जी, चाची जी, आप दोनों नहा धोकर फ्रेश हो जाइए, तब तक मैं खाना बना देती हूँ। कहकर अंजू रसोई में चली गई। एक दिन सुषमा सुबह का नाश्ता करके धूप सेकने के लिए बरामदे में बैठी न्यूज़पेपर पढ़ रही थी। तभी अंजू ने आकर कहा, मम्मी जी लाइए, आपके बालों में तेल लगा देती हूँ, आपके बाल रूखे रूखे से हो गए हैं, बीमारी के बाद तेल लगा देंगे तो बाल अच्छे हो जाएंगे। और वह तेल लगाकर सुषमा के बालों में बैठकर जो तेल की मालिश करने लगी। अंजू का व्यवहार देखकर सुषमा के मन में आज ममता उमड़ आई, उसकी पलकें भी भीगने लगी। उसने प्यार से कहा, अंजू बेटा, मेरे मन में एक बात अटकी हुई है जो मैं तुमसे कहना चाहती हूँ। अंजू ने बड़े प्यार से कहा, कौन सी बात मम्मी जी, आप क्या कहना चाहती हैं, कह दीजिए। तो सुषमा जी बोली, तुम पीएचडी की पढ़ाई करना चाहती थी ना? तो अंजू कहने लगी, रहने दीजिए मम्मी जी, पीएचडी करके मैं क्या करूँगी। नहीं, तुम्हारी इच्छा है, सुषमा जी कहने लगी, तो ज़रूर पीएचडी करो बेटा, उसके बाद अगर तुम्हें नौकरी करने की इच्छा है तो ज़रूर करो। मैंने तुम्हारी काबिलियत को देखा है, तुम्हारी सेवा भावना से मैं बहुत प्रभावित हूँ, तुमने तो मेरे मन को ही बदल दिया है बेटा। सुषमा ने प्यार से अंजू के सिर पर हाथ रखा। आज पहली बार मम्मी जी ने प्यार से सिर पर हाथ रखा तो अंजू इतनी भावुक हो गई, उसने अपने आंसू रोक नहीं पाई और वह सुषमा से लिपट गई। रोते रोते उसने कहा, मम्मी जी आपने सिर पर हाथ रखा तो ऐसे लगा कि मेरी माँ ने मेरे सिर पर हाथ रखा है, मैं धन्य हो गई आपका प्यार पाकर। महेंद्र से कहना, सुषमा जी कहने लगी, पीएचडी के लिए जो भी करना है तुम्हारी मदद करे और तुम अपनी पढ़ाई शुरू कर दो। भास्कर की चिंता मत करना अंजू, सब मेरी तबीयत काफ़ी अच्छी हो गई है, भास्कर को मैं संभाल लूँगी और फिर तुम्हारी मम्मी और तुम्हारी बहन भी हैं, चिंता की कोई बात नहीं है। सुषमा ने बड़े प्यार से अंजू से कहा। तो अंजू को पीएचडी में एडमिशन अब मिल गया।
और साथ साथ स्कॉलरशिप भी मिलने लगी। अपनी पढ़ाई में वह इतनी व्यस्त हो गई, कब सुबह से शाम होती और सुबह से शाम से सुबह हो जाती, कुछ पता नहीं चलता। घर की ज़िम्मेदारी भी बढ़ गई, क्योंकि भास्कर भी बड़ा हो रहा था। वह भी नर्सरी स्कूल जाने लगा था। उसको भी घर में पढ़ना अंजू की ड्यूटी की लिस्ट में शामिल हो गया था कि भास्कर को भी पढ़ाना है। एक दिन महेंद्र ने पूछा, अच्छा अंजू, तुमने पीएचडी की पढ़ाई शुरू कर दी, पर मुझे यह नहीं बताया कि तुम्हारा थीमिस किस विषय पर है? तो अंजू कहने लगी, मेरा विषय तो समाजशास्त्र है और उसमें मेरा थीमिस है संयुक्त परिवार के विलुप्त होने का कारण और उसे फिर से स्थापित करने के क्या क्या लाभ हो सकते हैं। तो महेंद्र कहने लगा, अरे वाह, यह तो बहुत ही इंटरेस्टिंग विषय है, समाज के लिए बहुत लाभदायक भी सिद्ध हो सकता है, क्योंकि संयुक्त परिवार में रहकर मनुष्य को एक दूसरे की सहायता और साथ मिल जाता है। कभी कभी विचारधारा अलग अलग होने के कारण कलह भी उत्पन्न होता है, पर उसे एक जगह बैठकर सुलझा भी लिया जाता है। यह मेरे विचार हैं। महेंद्र ने अपने विचार व्यक्त किए। अंजू कहने लगे, आपने बिल्कुल सही कहा, परिवार में कोई व्यक्ति अगर अस्वस्थ हो जाए, जैसे मम्मी जी हो गई, अब अगर एकल परिवार होता तो बड़ी परेशानी आती। हम सब साथ हैं तो मम्मी जी को कोई परेशानी नहीं हुई और स्वस्थ होकर घर लौट आई। संयुक्त परिवार में ये लाभ हैं, हम उनको नकार नहीं सकते और मैं इस विषय पर गंभीरतापूर्वक रिसर्च करना चाहती हूँ। अंजू ने अपने विचार व्यक्त किए। तो अपनी विभिन्न व्यवस्थाओं के बीच अंजू पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाते हुए और सबके साथ सामंजस्य बैठाते हुए अंजू ने अपना थीसिस सफलतापूर्वक संपन्न किया। उसे पीएचडी की डिग्री मिल गई। जीवन के इस संघर्ष भरे पथ से गुजरते हुए अंजू के जो पग में कई कांटे भी चुभे, परंतु इस चुभन ने उसके व्यक्तित्व को और निखार दिया। अब समय है नौकरियों के लिए आवेदन करने का। उसने कई कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आवेदन भेजा। उसे एक कॉलेज में स्वीकृति मिल गई। अपना नियुक्ति पत्र हाथ में लेकर अंजू महेंद्र को बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रही थी कि कब वह आए और कब वह यह खुश खबरी उन्हें सुनाए। उसकी आंखों में आज दुख के नहीं, अपने सपने पूरे होने की खुशी के आंसू थे, जिसे अंजू ने नहीं रोके बहने दिए और उन आंसुओं को झरने दिया। जैसे वे बह रहे थे, मन में बरसों पहले दबी हुई भावना, दुख सब निकलने का रास्ता एक ही है और वे हैं आंखों से बहते हुए आंसू। अंजू, अंजू कहाँ हो? महेंद्र ने आते ही आवाज़ दी। आवाज़ सुनकर अंजू ने झटपट अपने आंसू पोंछे और कहा, जी मैं यहाँ हूँ, आप आ गए। तो वह कहने लगा, अरे तुम चुपचाप एक कोने में बैठी क्या कर रही हो, भास्कर कहाँ है? तो अंजू कहने लगी, भास्कर को उसकी मौसी लेकर गई है, यह तुम्हारे हाथ में क्या है? तो वह बोले, अंजू कहने लगी, अपॉइंटमेंट लेटर है, एक कॉलेज से मुझे नौकरी मिल गई है। अपॉइंटमेंट लेटर ले देखकर मैं अपनी भावनाओं को नहीं रोक पाई और अतीत की गलियों में खो गई। उन संघर्ष भरे दिनों की याद में जो आपने मेरे साथ किए हैं और अच्छे बुरे समय में मेरा साथ दिया है, मेरा दामन नहीं छोड़ा, नहीं तो मैं इस काबिल नहीं बन पाती। मैं यह सब कर सकूं और मैं बहुत भाग्यशाली हूँ जी, आपने मुझे जीवन साथी के रूप में जो मिले हैं। अंजू की आंखों में खुशी के आंसू निकल पड़े। महेंद्र ने कहा, अंजू के आंसू पहुंचते हुए, यह रोने का समय नहीं है बावली, यह खुशियां मनाने का समय। आओ माँ को खुशखबरी देते हैं और पिक्चर देखने चलते हैं। आज पिक्चर देखने की बात हुई थी ना सुबह, मैं दो टिकट लेकर आया हूँ। महेंद्र और अंजू तैयार होकर और मन में एक नई उमंग और एक नई तरंग के साथ खुशी खुशी एक दूजे के हाथ पकड़कर कदम से कदम मिलाते हुए आगे निकल पड़े। दोस्तों, मेरी कहानी यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।